हिंदू होना क्या है, हिंदुत्व क्या है? आज के राजनीतिक दौर में ये शब्द बोलते ही तमाम लेवल लेकर लोग आपकी तरफ दौड़ पड़ते हैं। कई लोग हैं जो सोशल मीडिया के ज़रिए ही अपने हिस्से का सारा ज्ञान जुटाते हैं। कई लोगों के लिए ये एक राजनीतिक मुहावरा भर है, कई लोगों के लिए ध्रुवीकरण का एक तरीका है और कई के लिए बहुत ईमानदारी के साथ सहस्रों हजारों वर्षों में फैली हुई भारत की ज्ञान परंपरा और भारत के साझे पुरखों के साथ संवाद का एक जरिया है। क्योंकि आप ये कल्पना करें कि आज से चार हज़ार, पाँच हज़ार वर्ष पूर्व हमारे और आपके पूर्वज बैठकर उन विषयों पर चिंतन और मनन कर रहे थे जो हमारे अस्तित्व से जुड़े हैं, हमारी चेतना से जुड़े हैं, हमारे आत्म से जुड़े हैं, हमारी शांति से जुड़े हैं। और जब हम कहा जा रहा है तो वो सिर्फ मैं नहीं है, वो जगत की बात की जा रही है। जब शांति की कामना हो रही है तब भी, जब ज्ञान की कामना हो रही है तब भी उदात्तता का एक भाव है, आनो भद्रा कृतवो यंतु विश्वता। पूरी दुनिया से नोबल विचार हम तक आए। ये कोई हाल फिलहाल का Instagram की रील गढ़ने के लिए बनाया गया कोट नहीं है, हजारों वर्ष की परंपरा है। इस परंपरा में क्या है? इस परंपरा में वेद हैं। इस परंपरा में अगर वेदों के हम हिस्सों की बात करें तो संहिताएं हैं, इसमें अरण्यक हैं, इसमें ब्राह्मण ग्रंथ हैं, इसमें उपनिषद हैं, इसमें षड दर्शन है, इसमें पुराण है, इसमें अगम शास्त्र हैं। तो इस परंपरा को कैसे पढ़ा जाए, जाना जाए, क्योंकि बहुत विस्तार है और कई लोगों की भाषा में कहूं तो बड़ा मुश्किल भी है, कॉम्प्लेक्स है, जटिल है। तो कैसे दाखिल हुआ जाए? बहुत सारे तरीके हो सकते हैं, क्योंकि अगेन उन्हीं पुरखों ने लिखा है कि सत्य एक है जिसे नानाविध ढंग से व्याख्यायित किया जाता है, एकम सत्य विप्रा बहुधा वदामि। तो ऐसा ही एक सत्य एक किताब के जरिए हम पर गालिब हुआ। ये किताब है The Eseentials of Hinduism, अर्थात जो हिंदू होना है उसके सबसे अनिवार्य तत्व क्या है, क्या है आपकी बुनियाद अगर आप हिंदू हैं, जन्मता और कर्मता आप उस दर्शन को मानते हैं तो। An introduction to all the sacred text, इसे लिखा है प्रोफेसर Trilochan Shastry ने। प्रोफेसर Trilochan Shastry के कई परिचय हो सकते हैं। आ, मेरी जाने पहला परिचय उनका ये है, जैसे मैंने जाना कि हमारे देश में इलेक्टोरल रिफॉर्म्स में जिस संस्था का बहुत बड़ा रोल रहा पिछले खासतौर पर तीन दशक में, Association फॉर Democratic Reforms, उस संस्था के प्रणेता या जनक में से एक। दूसरा परिचय हो सकता है अगर बहुत ही विश्वविख्यात संस्थानों के हवाले से कहा जाए तो आईआईटी, आईआईएम और एमआईटी में पढ़ाई करने वाले और उसके बाद आईआईएम अहमदाबाद और आईआईएम बेंगलुरु में अध्यापन करने वाले, अभी आईआईएम बेंगलुरु में पढ़ाते हैं। यदि मैं अपनी किसान वृत्ति को जगाऊं तो एक फार्मर्स प्रोड्यूसर्स ऑर्गेनाइजेशन, जिसको हम लोग एफपीओ बोलते हैं, इस दिशा में बहुत सारी बात होती है। जब खेती के बिल को लेकर, ड्राफ्ट को लेकर और जो फिर पास होकर कानून बन गया था उसको लेकर बहस मुबाहिसा हो रहा था, तब बार बार एक चीज़ को लेकर कंसेंसस बन रही थी सब पक्षों की तरफ से कि किसान अपने हितों का निर्धारण कर पाएँ, उनमें एकता आए और जो उनका मुनाफा छींचता जाता है विक्रय पॉइंट तक, उसको कैसे उस पूरी व्यवस्था को दुरुस्त किया जाए और पूंजी का एकीकरण ना हो, मुनाफा कुछ लोगों के हाथ में ना पहुंचे, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचे, खासतौर पर किसान वर्ग के जो लोग हैं। तो उसको लेकर एक बहुत शानदार प्रयोग है जो आंध्र प्रदेश से शुरू हुआ है और भी कई जगह पर है, Farmveda, उसकी शुरुआत से भी प्रोफेसर शास्त्री जुड़े हैं। तो अब आप समझ लीजिए kitaabwala में कितने जावड़ आदमी आए हैं इस बार। प्रोफेसर शास्त्री, बहुत बहुत स्वागत है आपका kitaabwala में।
धन्यवाद।
क्या पढ़ाते हैं आप आईआईएम में,
आए मैं अलग अलग कोर्स पढ़ाता हूँ। एक तो स्टैटिस्टिक्स एंड ऑपरेशंस रिसर्च, जिसको हम डिसीजन साइंसेस बोलते हैं।
बताइए? डिसीजन साइंस, थोड़ा सा विस्तार से बताएं एक उदाहरण के जरिए तो सब दर्शकों को समझ में आ जाएगा।
नहीं, स्टैटिस्टिक्स में तो वही आता है जो मतलब सांख्यिकी।
सांख्यिकी, भारत में कितनी गाय हैं, जब वो बीमार पर उनको किस तरह की बीमारियां होती हैं, बीमारी में उनके पास किस तरह के पशु चिकित्सक हैं, जो दवाइयां दी जाती हैं वो उत्तम क्वालिटी की नहीं, इन सब पे अगर मुझे पॉलिसी बनानी हो तो डेटा की जरूरत पड़ेगी।
हाँ, और डेटा को कैसे समझें, उसको कैसे एनालाइज करें, क्योंकि आजकल इतना डेटा आ रहा है कि पूछिए मत।
जी।
तो उसको कैसे एनालाइज करके उसको उसका हम सार कैसे निकालें, उससे हम पॉलिसी कैसे निकालें, उससे हम निर्णय कैसे लें, उसका सारांश क्या है, वो स्टैटिस्टिक्स बताता है।
हम्म। तो उसको डिसीजन मेकिंग के लिए वो,
डिस्टिंक्ट के लिए बहुत ज़रूरी है।
तो ये तो एक कोर्स हो गया, और क्या पढ़ाते हैं गुरुजी?
एक मैं मैं गुरुजी नहीं हूँ, एक कोर्स में पढ़ाता हूँ, इसको अंग्रेजी में हम सोशल एंटरप्रेन्योरशिप बोलते हैं कि समाज सेवा अगर आपको करनी है उसके बारे में।
जी। अच्छा।
अभी मतलब मेरा कल भी उसी में क्लास था, इसीलिए मैं आज आया।
हम्म।
तो उसमें हमारे जो स्टूडेंट्स हैं उनको हम ये बताते हैं कि देश भर में क्या-क्या हो रहा है और लोगों ने क्या-क्या काम।
कोई आप उदाहरण बता सकें सोशल एंटरप्रेन्योरशिप का दर्शकों को?
अभी मैं एक उदाहरण दूँ, हमारे IIM Bangalore के ही एक स्टूडेंट है जो 2010 में ग्रेजुएट हुई थी और वो दो साल अमेरिका में डेलॉइट में टॉप कंपनी में नौकरी कर रही थी।
हम्म।
अब वो उसका नाम है समीना बानो और लखनऊ में रहती है।
जी, क्या नाम है उनका? समीना। हम्म।
वैसे लखनऊ की नहीं है, है तो इंडियन, बट लखनऊ में काम करती है।
हम्म। हम्म।
तो उन्होंने न्यूयॉर्क में सोचा कि भाई हमको देश के लिए कुछ करना चाहिए, और वो थोड़ा मतलब मुसलमान और गरीब फैमिली, गरीब तो नहीं मतलब लोअर मिडिल क्लास फैमिली की थी। तो उसने कहा कि एजुकेशन। तो अब यूपी में जाके उसने एक संस्था चालू की है, right to walk foundation,
Right to walk,
right walk foundation.
right walk foundation,
उसमें उन्होंने आज तक केवल साढ़े चार लाख गरीब बच्चों को स्कूल में फिर से दाखिल करा दिया है।
साढ़े चार lakh, that's a big number.
हम्म Big number. और उसने अपनी नौकरी वोकरी छोड़ दी है और अपने खुद के पैसे लगाए हैं, अब इधर उधर से भी चंदा लेती है, ऐसा नहीं है, और बहुत बड़ा काम कर रही है। तो ये एक सोशल एंटरप्रेन्योर है।
हम्म
तो ऐसे बहुत सारे लोग हैं। मेरा एक दोस्त है अभय, जो एक्चुअली उसकी मातृभाषा है भोजपुरी, मगर वो नॉर्दर्न कर्नाटक में लाखों परिवारों के साथ काम कर रहा है।
हम्म किस फ़ील्ड में?
गरीब लोगों के साथ जो खेत मजदूर हैं, तो उनको नरेगा में काम दिलाते हैं, कम से कम सौ डेढ़ सौ दिन का। उनको हर साल तीस चालीस हज़ार रुपये का सरकार की तरफ से पैसा मिलता है। बच्चों के स्कूल, फिर वहाँ पे एक जो दलितों के ऊपर जो अत्याचार होते हैं उसको ख़त्म करना, उनके पीपल्स बैंक एक बना दिया है। तो इस टाइप की चीज़ें हम चर्चा करते हैं।
अर्थशास्त्र और समाजशास्त्र को नीति शास्त्र नैतिकता के साथ जोड़ दिया जाए कि जो सबसे गरीब हैं, पिछड़े हैं, जिन तक नहीं पहुँची है अभी ना तो शिक्षा की रोशनी ना वो सशक्त हुए, उनको कैसे अपलिफ्ट किया जाए, सोशल एंटरप्रेन्योरशिप।
बिल्कुल, हाँ, एक ये है। और अब मैं तीसरा कोर्स यही पढ़ा रहा हूँ, इंट्रोडक्शन टू हिंदू फिलोसफी।
जी, ये एक आईआईएम में कोर्स है बाकायदा या इंट्रोड्यूस हुआ है नया?
हाँ, नहीं, ये तीन चार साल से मैं पढ़ा रहा हूँ। पढ़ाते पढ़ाते मैंने सोचा कि क्यों नहीं एक पुस्तक लिखा जाए, तो उसके पढ़ाते पढ़ाते ये लिखा था, किताब लिखी है मैंने।
अच्छा जी, मैं इस किताब पर आऊं इससे पहले जैसे मैंने आपको गुरु कहा, आपने बड़ा स्ट्रांग ऑब्जेक्शन रजिस्टर करवाया, क्या है इसकी वजह?
मैं गुरु को अपने मन में बहुत उच्च स्थान देता हूँ।
हम्म
हमारे लिए गुरु हैं, मतलब वैसे तो नहीं कहना चाहिए, या भगवान है, you know, Gautam Buddha, Shri Krishna, Ramakrishna Paramahamsa, Vivekananda, Ramana Maharshi, ऐसे लोगों को हम गुरु मानते हैं।
कॉन्शियसनेस के सर्वोच्च स्तर पर हैं, जिनके
उन्हीं को हम कोटि कोटि प्रणाम करते हैं। हम तो आपके बराबर
शिक्षक कह सकता हूं मैं आपको, शिक्षक हैं आप, ठीक है।
शिक्षक कह सकते हैं।
तो ये चार बरस पहले कैसे विचार आया कि हिंदुइज्म को पढ़ाया जाए प्रबंधन के एक संस्थान में?
नहीं, एक्चुअली बचपन से मेरे को हिंदू धर्म में बहुत ही इंटरेस्ट और दिलचस्पी थी।
हम्म
और बचपन से या आगे, मतलब घर घर की वजह से नहीं, ऐसे ही अंदर से। तो इधर उधर जाता था, साधु महात्मा को मिलता था, रामकृष्ण मिशन गया, इस तीर्थ स्थान गया, उस तरह स्थान गया, और ये किताबें पढ़ी, दीक्षा भी ली। फिर मैंने कहा कि यार ये तो मेरे मतलब अंदर से उभर के बाहर निकल रहा है। फिर कुछ दिनों पहले, चार पाँच साल पहले, अपने जो कलीग्स हैं, पढ़े लिखे हैं सब, पीएचडी वीएचडी कई टॉप,
आपके IIM Bengaluru के कलीग्स,
तो उनसे ऐसे हिंदू धर्म के बारे में चर्चा हो रही थी, तो मैं भी सुन रहा था। तो मुझे समझ में आया कि इनको हिंदू धर्म के बारे में दिलचस्पी ज़रूर है, मगर ज्ञान बिल्कुल भी नहीं है कि हमारे ग्रंथ क्या है, हमारे शास्त्र क्या कहते हैं, वो अपने दिमाग से कुछ बोल रहे हैं। तो फिर मैंने कहा उनको तो छोड़िए, वो तो अडल्ट हो गए हैं, मगर जो हमारे जो नौजवान लोग हैं हमारे देश में, उनको एक सरल भाषा में कि हमारे जो धर्मशास्त्र या जो हिंदू धर्म के, सनातन धर्म के जो वो हैं, उसका मूल तत्व क्या है। सरल भाषा में अगर हम बताएँ तो अच्छा रहेगा। फिर मैंने देखा कि ऐसा कोई पुस्तक है, आजकल इंटरनेट में सब कुछ मिल जाता है, या तो इतनी मोटी मोटी किताबें हैं जो केवल स्कॉलर्स पढ़ सकते हैं, या ऐसी पॉपुलर चीज़ें हैं।
जी। हम्म।
तो मतलब ये थोड़ा सा स्कॉलरली भी है, मगर ये सरल भाषा में लिखा गया, इसीलिए मैंने ये लिखा है।
ज्ञान का सरलीकरण बहुत ज़रूरी है यदि आप वाकई चाहते हैं कि वो जन जन तक पहुंचे।
हाँ जी,
शायद इसीलिए भाष्य खूब लिखे गए।
इसीलिए भाष्य खूब लिखे गए। और इसमें एक कमी है, क्योंकि मैं सारी भाषाएं नहीं जानता हूँ, तो अभी अंग्रेजी में है, बट इसका अनुवाद हम करवाएंगे, करवा रहे हैं अलग अलग भाषाओं में।
तो हम ये उम्मीद करते हैं कि प्रोफेसर शास्त्री तमाम भारतीय भाषाओं में इसको उपलब्ध करवाएंगे।
हम नहीं करवाएंगे, देखो क्या होता है। <laughs>
समाज फिक्र करेगा।
सब लोग मिल के कुछ करेंगे। हम्म।
अच्छा, तो इसके आ, मेरी इसमें बड़ी रुचि रहती है कि जब हम इतने वृहद विषय पर लिखते हैं तो चयन का संकट,
बहुत बड़ा संकट।
क्या लिया जाए क्या छोड़ा जाए, ये तो बहुत विस्तार है, अपार वाला मामला है।
सबसे बढ़िया सवाल आपने पूछा। अभी मैं दो मिनट इसमें लूँगा इसको समझाने के लिए।
प्लीज आराम से विस्तार से बताएं।
अब जैसे अगर कोई कहे कि भाई मुझे सनातन धर्म या हिंदू धर्म के बारे में कुछ जानकारी लेनी है, तो कहेंगे भाई शास्त्र पढ़िए। अब पूछेगा कौन सा शास्त्र पढ़ूं? अब शास्त्रों के हम लिस्ट बना दें कि वेद हैं, वेदांत है, न्याय, वैशेषिक, सांख्य, योगा, पूर्व मीमांसा, उत्तर षड दर्शन, ब्रह्मसूत्र, भगवत गीता, रामायण, महाभारत, आगम शास्त्र, हाँ, स्मृति, सब।
षड दर्शन, 108 उपनिषद, 10 मेन उपनिषद, 18 पुराण।
और ये कहाँ पे शुरू करें, तो बड़ा मुश्किल हो जाता है। और अगर हम दूसरे मतों या धर्मों से उसकी तुलना करें, बाकियों में एक फाउंडर है, एक स्थापक है और एक किताब है। आप क्रिश्चियनिटी में जाए, जीसस क्राइस्ट और न्यू टेस्टामेंट। आप इस्लाम में जाएं, मोहम्मद और कुरान। आप बौद्ध धर्म में जाएं, उसमें कई किताबें हैं, मगर जो बुद्ध वाचन बोलते हैं, जो बुद्ध का जो वचन है, वो सूत्र पीठिका में मिलता है। आप जैन धर्म में जाइए तो महावीर का जो वचन है, जो श्वेतांबर लोग मानते हैं, उसको कहते हैं उत्तराध्ययन सूत्र। उसमें जो महावीर ने बोला था वो उसमें लिखा हुआ है। और सिखिज्म में जाए गुरु ग्रंथ साहिब, और यहूदियों के पास जाए तो उनका है तोरा, जो मोजेस ने बोला। मगर हिंदू धर्म में ऐसा नहीं है, कोई स्थापक नहीं है और कोई किताब नहीं है। तो फिर जो भी हमने पढ़ा उसमें देखा कि सारे शास्त्रों में एक चीज़ स्पष्ट नज़र आती है।
हम्म।
वो कहते हैं कि हम वेद को प्रमाण मानते हैं।
हम्म।
बाकी सारे ग्रंथ जो हैं वो कहते हैं कि हमारा ये सिद्धांत है। जैसे अद्वैत को मान लीजिए, अद्वैत कहती है हमारा सिद्धांत है।
हम्म। जी।
और क्यों है?
हम्म।
क्योंकि ये वेद में लिखा है, ये उपनिषद में लिखा है।
हम्म।
तो विवेकानंद कहते हैं कि ये वैदिक धर्म है, जो सनातन धर्म है वो वैदिक धर्म है, इसका मूल आधार जो है ये वेद है और इसको हम श्रुति मानते हैं।
हम्म।
श्रुति मतलब ये केवल ये नहीं कि जो हमने कानों से सुना, जो उस ज़माने के हमारे ऋषि मुनि थे उन्होंने तपस्या की, ध्यान किया, अपने इंद्रियों को निग्रह किया, मन को शांत किया और अंदर से उनको दिव्य ज्ञान प्राप्त हुआ, जो revelation, Revealed text, revelation.
Revealed text.
तो इसीलिए उसको श्रुति मानते हैं। जो वेद के मंत्र हैं वो इन कानों और इन मन और इन इंद्रियों से नहीं निकला है, वो दिव्य मंत्र हैं, माना जाता है। हम मैं भी मानता हूँ, मगर सबकी अपनी इच्छा है, माने ना माने।
हम्म।
तो इसीलिए इसको सबसे उच्च स्थान दिया जाता है कि ये श्रुति है। और उसमें एक बहुत ही अहम जो पोर्शन है वो है वेदांत या उपनिषद। तो उपनिषद भी वेदों में ही माना जाता है। 108 उपनिषद हैं आज। वैसे कहा जाता है कि 250 कुछ थे, मगर अभी जो हमको उपलब्ध हैं वो 108 कुछ हैं।
पचास के लगभग जी। हम्म।
और उपनिषदों को ही मानते हुए बाकी सारे जो हमारे ग्रंथ या शास्त्र हैं अपने सिद्धांतों को उसके ऊपर आधारित करके कहते हैं कि मैं ये कहता हूँ, मेरा ये सिद्धांत है क्योंकि उपनिषदों में ऐसा लिखा है। तो यह है श्रुति जो रिवील टेक्स्ट है।
हम्म।
तो वहाँ से शुरू करें तो ये आधार स्तंभ है। और साथ साथ में हम तीन प्रस्थान त्रय बोलते हैं, तो तीन मूल आधार स्तंभ है हिंदू धर्म के। एक तो वेद उपनिषद हुआ, दूसरा है ब्रह्म सूत्र जिसको वेदांत सूत्र भी बोलते हैं, जो कहते हैं कि बादरायण, कुछ लोग उनको वेद व्यास बोलते हैं।
जी। हम्म।
उन्होंने ब्रह्मसूत्र में जो उपनिषदों में जो उन्होंने अंदर से ज्ञान कविता में हमारे सामने रखा, उसका एक सिद्धांत रूप में बनाया। तो ब्रह्मसूत्र को वो रिवील टेक्स्ट नहीं मानते हैं, वो बुद्धि और मन से लिखा गया है, उसको दिव्य ज्ञान उस तरीके से नहीं मानते।
हम्म। हम्म।
तो ये दूसरा हुआ। और तीसरा है भगवत गीता। भगवत गीता की तो कोई वर्णन कौन करे, भगवत गीता तो भगवान श्री कृष्ण खुद ही अवतार रूप में आके हमको उपदेश देते हैं।
हम्म।
तो ये तीन हमारे मूल शास्त्र हैं, वेद उपनिषद जो एक ही माना जाता है, ब्रह्मसूत्र और भगवत गीता।
भगवत गीता।
तो वेद सूत्र को हम, हाँ, तो वेद और उपनिषद को हम उपदेश प्रस्थान मानते हैं, जिसमें उपदेश है, और इसको ब्रह्मसूत्र को न्याय प्रस्थान मानते हैं जो सिद्धांत देता है, और भगवत गीता को साधना प्रस्थान बोलते हैं, क्योंकि भगवान श्री कृष्ण हमको बताते हैं कि भाई साधना अर्जुन पूछता है मैं क्या करूँ, तो बताते हैं क्या करना है, कर्म करो इत्यादि, बहुत सारे इसके कमेंट्रीज हैं।
प्रस्थान त्रयी। हम्म। कर्म करो। हम्म।
तो भगवत गीता को साधना प्रस्थान मानते हैं, प्रस्थान मानते हैं। तो ये तीन हमारे मूल आधार स्तंभ है हिंदू धर्म के।
कोई ये सवाल भी पूछ सकता है कि जी जी हाँ।
और ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये शास्त्र कह रहे हैं। और आज भी आप तमाम, मैं हरिद्वार, ऋषिकेश, रामेश्वर, कांची, श्री श्रृंगेरी, तिरुपति, कहीं पे भी चले जाओ, रामकृष्ण मठ, और कई आजकल के भी लोग किताबें लिख रहे हैं, सब लोग इन्हीं को तीन प्रस्थान त्रय मानते हैं, आज भी मानते हैं।
हम्म हम्म हम्म। कोई ये भी कह सकता है कि प्रोफेसर शास्त्री आ, ये जो किताबें हैं कई लोग कहते हैं कि साहब पुरातन पंथी क्यों बने? ये एक शब्द बड़ा इस्तेमाल किया जाता है है ना? और कई लोग जो भिज्ञ नहीं हैं वो अलग अलग स्मृतियों का आधार बनाकर ये भी कहते हैं कि लेवल प्लेइंग फ़ील्ड नहीं थी। ये एक मिथ बहुत चलता है। आपने अपनी किताब के पहले ही अध्याय में शुक्ल यजुर्वेद की एक एक ऋचा के ज़रिए उसका खंडन किया। मैं चाहता हूँ उसके बारे में आप बात करें, क्योंकि ये बहुत कहा जाता है साहब वेद तो सिर्फ़ ब्राह्मण पढ़ सकते थे, शूद्रों को अधिकार नहीं था, तो जब जिस किताब को पढ़ने का अधिकार ही नहीं उस किताब में ऐसी क्या महानता है? ये बहुत मिथ चलता है।
नहीं नहीं, ये बहुत अच्छा सवाल है। और ये सबसे पहले विवेकानंद को पढ़ते पढ़ते मेरे को सबसे पहले उन, उन्हीं के राइटिंग्स में मुझे ये मिला। तो वो कहते हैं यथे माँ वचम कल्याणी माँ वदानी, मैं ये जो वचन है, कल्याणदायक जो वचन है, जनेभ्य ब्राह्मण मतलब सारे लोगों को, ब्राह्मण को, क्षत्रिय को, शूद्र को, और जो वैश्य को, और जो वैसे हिंदू धर्म में उसको म्लेच्छ मानते हैं, मतलब जो हमारा जो अजनबी है उसको म्लेच्छ मानते हैं।
वैश्य को,
तो हर एक को मैं ये कल्याणदायक जो ये जो ज्ञान है मैं देने को तैयार हूँ करके ये शुक्ल यजुर्वेद में लिखा है।
आर्य को भी, इसमें आर्य को अलग से एक कोटि के तौर पर कहा गया है।
शूद्र, आर्य सबको लिखा गया। अब मुझे नहीं मालूम उस ज़माने में समाज में क्या था, मुझे नहीं मालूम, अलग अलग भिन्न लोग थे उस ज़माने में भी, तो उन्होंने सबका इसका जो तत्व ये क्या है कि सबको ये ज्ञान मैं देने को तैयार हूँ,
हाँ। And which applies to any form of knowledge, कि कोई भी जो ज्ञान हो, चाहे वो रॉकेट साइंस की नॉलेज हो, चाहे वो फिलोसफी की नॉलेज हो, spirituality, it should be available to everybody without any बायस.
any form of knowledge. बिल्कुल। और ये वेद में लिखा है, तो विवेकानंद ने बाद में लिखा है कि कुछ स्मृति हैं, ख़ास तौर से मनुस्मृति, उसमें कुछ अलग से लिखा है। तो विवेकानंद कहते हैं कि अगर स्मृति और श्रुति, वेद और दूसरे किसी ग्रंथ में कुछ भेद हो, तो हम वेद को ही प्रमाण मानेंगे।
और वो उस चीज़ को खारिज करता है, इस बायस को।
बिल्कुल, वो तो है ही।
ये तो लिखा है साफ, मतलब ग्रंथों में ही लिखा है। एक्चुअली मनुस्मृति में भी लिखा है कि हम प्रमाण वेद को मानते हैं। बाद में अब इसकी चर्चा मैं नहीं करना चाहता हूँ। अब उसमें
जो हमारे पास मनुस्मृति का सबसे पुराना टेक्स्ट है वो भी सोलहवीं सदी का है, एक अंग्रेज का बंगाली से भाषा को लेकर बहुत मसला है।
हम्म, कई लोगों ने उसमें क्या जोड़ा है क्या घटाया है हमको नहीं मालूम। हम्म, चलो उसको छोड़िए, वो हमारा आज का टॉपिक नहीं है।
जी, तो आपने जब वेदों का अध्ययन किया तो आपको सबसे ज़्यादा रुचिकर कहना शायद दुरुस्त नहीं होगा, सबसे ज़्यादा एनलाइटनिंग उसका कौन सा पार्ट लगा, कौन सी ऋचा है, कौन से?
देखो ये सबके लिए है, मगर मैं अपनी व्यक्ति पर्सनल व्यक्तिगत रूप से कहूँ तो मुझे उपनिषद जो ज्ञान कांड में आता है, तो उपनिषदों में सीधा कुछ नहीं,
जी। कोई रिचुअल नहीं, कोई कर्मकांड नहीं, एग्जिस्टेंस से जुड़े हुए सवाल।
स, मैं कौन हूँ, ईश्वर क्या है, ईश्वर है कि नहीं, सच क्या है, मेरे जीवन का लक्ष्य क्या है, मेरा ईश्वर के साथ क्या संबंध है, वो ज्ञान मुझे प्राप्त हो सकता है कि नहीं, अगर वो ज्ञान प्राप्त हुआ तो उसका क्या फ़ायदा है, बिल्कुल ही मूल प्रश्न है।
कैसे डिफाइन किया गया है वेदों और उपनिषदों में ईश्वर को?
उपनिषदों में तो ईश्वर का
अगर हम ईशावास्य उपनिषद से ही
हाँ, तो सबसे पहले वो मानते हैं ब्राह्मण, ब्रह्म जो पर ब्रह्म बोलिए, ब्रह्म बोलिए, उसकी जो एक व्याख्या है वो कहते हैं सच्चिदानंद ब्रह्म,
ब्रह्म, सदचिद आनंद,
सदचिद आनंद। सद मतलब जिसका अस्तित्व है, चित मतलब जो चेतना हमको देता है, और आनंद तो आनंद ही है। तो ये उसका स्वरूप है। तो उसी उसी जो व्याख्या है या उसका जो डेफिनेशन है उसमें हमको समझ में आता है कि अगर मुझे ब्रह्म प्राप्त हुआ तो मुझे ज्ञान भी मिलेगा और आनंद भी मिलेगा। और ये भी कहते हैं कि ये आज और कल का नहीं, आज मैंने कुछ रसगुल्ला खा लिया आनंद मिला, ऐसा नहीं, ये शाश्वत रहता है, इसी से हमको मोक्ष मिलता है।
एटर्नल,
एटर्नल, अनादि, शाश्वत, और इससे मोक्ष भी मिलता है।
मोक्ष को कैसे डिफाइन करते हैं? क्योंकि एक जगह फिर होता है कि आप यहीं इमॉर्टल हो जाएंगे।
अमृतम यह भवती, आप यहीं पे हो जाएंगे। अब मेरे को तो मोक्ष प्राप्त नहीं हुआ है, तो जो मेरे को समझ में आया मैं बता कह सकता हूँ।
हाँ बताइए बताइए, आप संकोच मत करिए।
जो मुझे समझ में आया है, एक तो एक टेक्निकल डेफिनेशन है कि आपका पुनर्जन्म नहीं होगा, ठीक है, आप फिर से आपको मोक्ष मिल गया। मगर असली जो है अमृतम यह भवती, मतलब कि अमृत आपको यहाँ मिलेगा, इसका मतलब ये है कि आप मुक्त हो गए हैं, जो भी हमारे जो
भय से मुक्त,
भय से मुक्त, काम क्रोध लोभ से मुक्त, आनंद ही आनंद है। और ऐसे उदाहरण अभी आजकल मतलब जो मैं मानता हूँ, एक तो रामकृष्ण परमहंस थे, उनको तो सब मानते हैं, रमण महर्षि थे।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि ये उस जमाने के लोग हैं, ये आज भी ये शाश्वत है। आज भी ऋषि मुनि और संत महात्माओं का हमारे देश में जन्म होता रहता है।
हम्म।
इसीलिए तो ये पुण्य <laughs> पुण्य क्षेत्र है, ये जो भारतवर्ष है।
हम्म।
तो वो जीवित ही वो मुक्त हैं।
लिबरेटेड वाइल लिविंग
हम्म।
और ये मेरी बात नहीं है, ये तो मतलब बहुत लोग मानते हैं कि जिन दो, लोग, दो लोगों का नाम लिया उनको सभी लोग मुक्त मानते हैं।
जी। हम्म। अच्छा सर हाँ जी स्वामी विवेकानंद का खूब ज़िक्र होता है।
विवेकानंद।
आ, हम लोग जब श्याम बेनेगल का बनाया हुआ वो सीरियल देखते थे दूरदर्शन पर भारत एक खोज जो हमारे देश के पहले प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू की किताब पर आधारित है तो सबसे पहले उसमें नासदीय सूक्त आता था और फिर उसका हिंदी तर्जुमा सृष्टि से पहले कुछ भी नहीं ऐसे।
हम्म।
आप इसका ज़िक्र करते करते जो एक बड़ी पॉपुलर थ्योरी है कि बिग बैंग थ्योरी में भी कुछ ऐसी बात होती है वो थोड़ा सा बताएँ।
देखिए ये नासदीय सूक्त जो है वो हमारे ऋग्वेद में है और ये उपनिषद में नहीं है, पहली बात तो ये।
जी। पेज 19 में है।
हाँ तो इसमें जो मैंने अनुवाद किया ये विवेकानंद का अनुवाद है। आप ही इसको हिंदी में बताइए पहले, फिर मैं इसकी थोड़ा चर्चा करता हूँ।
Existence was not then nor non existence
अस्तित्व भी था ना ना ना
ना अस्तित्व था ना नहीं था, ना दुनिया नहीं थी, उसके परे आकाश भी नहीं था।
हाँ बिल्कुल।
तो बीच में जो धुंध थी वो क्या थी और किसकी बनी बनाई हुई थी? और जो अंधेरा था उसमें उसकी गहराइयों में क्या था? मृत्यु तब नहीं थी, अमरता भी नहीं थी, ना तो रात दिन से अलग थे, सब एक दूसरे में मिले हुए थे।
अमृत भी नहीं <laughs>
एक था जो स्थिर था और वही गतिमान था, motionless that vibrate alone with its own glory one beyond that nothing did, और इसके परे भी कुछ नहीं था।
तो बहुत ही इंस्पायरिंग है। तो जो मेरे को समझ में आया कि वो बात कर रहे हैं कि सबसे पहले ये जो पूरा जो विश्व प्रपंच दुनिया यूनिवर्स ये कहाँ से शुरू हुआ, कैसे हुआ।
इवोल्यूशन की बिल्कुल शुरुआत,
तो अब आप उसको थियरी मानिए, इमेजिनेशन मानिए, आप ये मानिए कि दिव्य ज्ञान है जो उनको मेडिटेशन में उनको पता चला, जो भी आप मानिए।
हाइपोथेसिस मान, जो मानना है मानिए, पर उसको इंगेज करिए।
हाँ हाँ मगर आज मॉडर्न बिग बैंग थियरी में कहते हैं कि आ, ऐसे ही शुरू हुआ था कि न्यूट्रॉन प्रोटॉन तब 10 मिलियन डिग्रीज सेंटीग्रेड पे बहुत ही गर्मी थी और जो लाइट भी है वो लाइट उसके थ्रू पास नहीं हो सकता था क्योंकि इट वॉज ए फ्लूइड, सालिलम जो सालिल लिखा है। तो धीरे धीरे जैसे विश्व बना तो उसी उसमें से अंधकार में से न्यूट्रॉन्स प्रोटॉन्स एटम्स ये सब निकले तो लाइट कुड पास। तो वो अभी बिग बैंग थियरी में ये सब नासा के उसमें लिखा हुआ है। तो ऐसे मुझे लगा कि शायद इसमें और उसमें कुछ कंपैरिजन कर सकते हैं। एग्जैक्टली क्या है मुझे नहीं मालूम ना, मैं उतना।
क्योंकि आप इस चीज़ पे बड़ा जोर भी दे रहे हैं किताब में कि हम मनुष्य मतलब न्यूटन के पहले भी सेब गिरता था, ग्रेविटी तो थी ही ना, पर फिर किसी एक व्यक्ति को बोध हुआ कि इसके पीछे एक फिनोमिना है।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल।
तो ये वैसा ही है कि तब भी किसी को बोध था किसी और शब्द में, किसी और ढंग से, और बाद में हमने आधुनिक विज्ञान के ज़रिए भी उस हाइपोथेसिस को पुष्ट करने की कोशिश की।
बिल्कुल बिल्कुल। देखो, वेदों में तीन शब्द इस्तेमाल करते हैं। एक तो बोलते हैं अपौरुष मतलब ये जो ज्ञान है, दिव्य ज्ञान जो वेदों में है, ये पुरुषों से नहीं आया। दूसरा कहते हैं अनादि मतलब शाश्वत है। और तीसरा कहते हैं कि अनंत है। अपौरुष, अनादि और अनंत। अब कहेंगे गायत्री मंत्र तो विश्वामित्र का बना हुआ है तो इसको अपौरुष कैसे बोल सकते हैं?
हम्म। हम्म।
तो उसमें ये वाली बात आती जो कह रहे हैं कि जो गायत्री मंत्र है वो शाश्वत है।
हम्म।
ध्यान करते वक्त विश्वामित्र को गायत्री मंत्र का बोध हुआ और उन्होंने हमको बताया।
कि इस सत्य को हम इन शब्दों में प्रकट कर सकते हैं।
मगर हाँ वो सत्य शाश्वत है, एटर्नल है, तो वेद को भी यही कहते हैं।
हम्म। इसमें आ, वेदों में खास तौर पर समभाव पर बड़ा ज़ोर है। ओम सहना भवतु सहनौ भुनक्तु सह वीर्यम करवावहे तेजस्विनावधीतमस्तु मा विद्विषावहे। जो आखिरी ऋचा है ऋग्वेद की वो भी वही है।
वो भी वही है, समान नहीं ना।
थोड़ा उसके बारे में बताइए।
हर एक वेद मंत्र में जैसे सबसे फ़ेमस जो है वो है शांति मंत्र, जो यहाँ पे
ओम अंतरिक्ष शांति, पृथ्वी शांति, रापा शांति, रोषदया शांति।
तो आप इसको देखेंगे तो वो कहते हैं कि औषध को शांति मिले, ब्रह्म को शांति मिले, विश्व को शांति मिले, पुरुषों को शांति मिले, सबको शांति मिले। इसमें कौन से भगवान की चर्चा हो रही है?
हम्म।
ये कौन से धर्म से जुड़ा हुआ है? ये ये शाश्वत है, ये एटर्नल है, इम्पर्सनल है। इसमें तो वेदों में जो है किसी एक तत्व को लेके नहीं बोलते हैं कि भाई यही हमारा अवतार है, ऐसे ही होना चाहिए, वो यूनिवर्सल बातें कर रहे हैं। और शांति और साथ में, क्योंकि ये साथ में रहने का मतलब क्या है, ये क्यों कहते हैं, जो मुझे समझ में आया वो upanishads में है कि हम ब्रह्मास्मि, तो हर एक व्यक्ति में, हर एक जीव में वो दिव्य आत्मा है और वो एक ही है।
लोका समस्ता सुखिना भवन्तु।
वो भी बोलते हैं। अब जैसे ये कैमरा चला रहे हैं, इनमें भी एक दिव्य ज्योति है, आप में भी है, वहाँ पे एक महिला काम कर रही है, कहीं बाहर कुत्ते बिल्ली भी हैं, उनमें भी दिव्य ज्योति है, वो एक ही आत्मा है,
हम सब में वो एक एक डिवाइन एग्जिस्टेंस मान रहे हैं।
सभी सेम है। तो इसीलिए शांति में रहिए, शांति शांति, तो उसको उस, उसको समझिए और शांत हो, शांत रहिए, उसी में सुख है, उसी में आनंद है।
प्रोफेसर शास्त्री, आ, वेदों में एक बड़ा हिस्सा है जो कर्मकांडों में रिचुअल्स के लिए समर्पित है, उनकी आपने ज़्यादा चर्चा नहीं की है।
हाँ जी।
उसकी वजह? आपको लगता है वो आज की तारीख में उतने मतलब उसको एक स्कॉलर की तरह आप पढ़ लीजिए लेकिन उसको अप्लाई करने का
नहीं, अप्लाई होता है। अभी आप तमाम मठों में जाइए, मैंने खुद देखा है कि वेद पारायण और वेद का वो अध्ययन होता है और उसका चैंटिंग होता है।
हम्म
और वो कहते हैं कि वो बहुत कल्याणदायक, सुनने में बहुत अच्छा लगता है।
हम्म।
बल्कि आज सुबह जब मैं एयरपोर्ट की तरफ निकल रहा था तो मैं आजकल यूट्यूब में मैं वेद पारायण को ही सुन रहा था।
पुरुष सूक्त और ये सारी चीज़ें आप सुन रहे थे अलग अलग
हाँ, तो ये सब हैं, तो ऐसा नहीं है कि इसका कोई वो, वो नहीं है। मगर अगर हमको समझ के अपने जीवन में इसका कुछ प्रैक्टिस में लाना है तो अभी जैसे वेद कर्म और रिचुअल्स हैं वो घंटों दिनों सालों तक करना पड़ता है। मगर उपनिषदों में जो ज्ञान है वो हम डे टू डे जीते जागते अभी आपके सामने बैठे बैठे भी उसका हम प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसीलिए तो कहते हैं कि सत्य युग में वेद, उसके बाद वो बोलते हैं कि रामायण, फिर बोलते हैं महाभारत, अभी वो बोलते हैं तंत्र शास्त्र, जो भी है पराशर शास्त्र। तो ऐसे कहने को मतलब है कि समय जैसे बदलता रहता है।
और मुझे एक बड़ी दिलचस्प चीज़ ये भी लगी कि उपनिषद में मूर्ति पूजा, मंदिर, ये पूरे वेदों में ही आप देखें तो ये अमुक देवता का स्थान, उसके बजाय चैतन्य भाव पर उनका ज़्यादा है। ये जैसे आपने एक बृहदारण्यक से कोट भी किया है, यथा सर्वे प्रमुच्यन्ते कामा ये हृदय श्रिता अथ मर्त्यो मृतो भवत्यंत्र ब्रह्म समश्रुते। When every desire in the heart of a man had been loosened from its moorings, then this mortal becomes immortal. Even here he enjoys Brahman in this human body.
Correct. तो वेदों में और ख़ास तौर में उपनिषदों में मूर्ति पूजा बिल्कुल ही नहीं है, कि कोई भगवान का जिक्र नहीं है।
जी।
उपनिषदों में तो भगवान का जिक्र भी नहीं है।
हम्म।
एक ईश्वर का नाम लेते हैं इधर उधर, मगर वो यही कहते हैं कि भाई आपको यहाँ पे बैठे बैठे अगर आपको आनंद में रहना है, शांति में रहना है, आपको मुक्त होना है, तो इन चीज़ों को समझिए और इसको अपनी लाइफ में आप लागू करिए। साइंटिफिक है।
साइंटिफिक है।
हम्म।
अच्छा, इसमें कई लोग आजकल सोशल मीडिया पर मिक्सिंग भी बहुत कर देते हैं।
हाँ जी।
जब आप उपनिषदों के स्पिरिचुअल नॉलेज की बात कर रहे हैं और फिर आप ये कहें कि साहब हमारे पास एटम बम बनाने की टेक्निक थी,
हम्म।
तो इस घालमेल से भी फिर बहुत सारे लोगों को मौका मिल जाता है उस चीज़ को सिरे, या तो सिरे से खारिज कर देते हैं या बिना समझे सब चीज़ें ज्यों त्यों एकदम ऐसे वृद्धावली गा देते हैं। अब मैं आपको बताऊं, मैं नेटफ्लिक्स पे एक इन्फिनिटी पे बड़ी अच्छी डॉक्यूमेंट्री आई है, वो देख रहा था। आप वो डॉक्यूमेंट्री देखिए और ये बृहदारण्यक उपनिषद का ये श्लोक सुनिए, ओम पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। कोई फर्क नहीं है साहब दोनों में।
हम्म।
The word infinity is usually used for पूर्ण, और फ्री ट्रांसलेशन क्या है? That is infinite, this is infinite, infinite comes from infinity. If you take infinity from infinity, then infinity alone remains.
Correct, what a wonderful shloka it is.
Yes, it is.
बहुत ही ज़बरदस्त है। नहीं, अब सोशल मीडिया के बारे में उनका भी भला हो, जो जो कहना चाहता है उनको कहने दीजिए। मैं, हम तो यही कह रहे हैं कि भाई शास्त्र को पढ़ के अगर आपको ठीक लगा तो इसको मानिए, उसमें अपनी टिप्पणी मत डालिए। मैंने जहाँ तक संभव है मैंने अपनी कोई टिप्पणी interpretation avoided all interpretation, because बहुत सारे लोगों ने लिखे हैं और अपने अपने इंटरप्रिटेशन दिए हैं।
Very consciously you avoided. Hmm.
भगवान उनका भी भला करे, और क्या बोल सकते हैं।
Okay. तो उपनिषद आपने सारे 108 पढ़ डाली सर?
नहीं, सारा एक सौ आठ नहीं पढ़ी हैं, जो मुख्य हैं जैसे, हाँ मतलब वो भी पूरा तो नहीं कह सकता हूँ, मगर जैसे ईशावास्य उपनिषद, मांडुक्य, मुझको मांडुक्य बहुत पसंद है, और बारह हैं, मगर उसकी बहुत व्याख्याएं हैं।
10। मांडुक्य में तो 12 है ना, 12 श्लोक, पर कितनी व्याख्याएं हैं उन 12 श्लोकों की।
हाँ, मेरे एक साधु मित्र हैं, उनके साथ हम, मेरे हिमालय में जो कुटिया है, हम उन्होंने कहा चलो वहाँ पे जा,
साधु मित्र, एक आईआईएम का प्रोफेसर और एक साधु बैठ के क्या बातें करता है, वेरी इंटरेस्टेड
यही वेदांत के बारे में बात करते हैं और क्या है।
जी,
He is also a professor of mathematics in TIFR, but he is a monk of the Ramakrishna Mission.
Interesting,
बहुत ब्रिलियंट आदमी है,
कमाल।
मैथमेटिशियन है, मगर वो थोड़ा हमारा उनका बनता है, तो मांडुक्य को पढ़ने के लिए हम दोनों बैठ के वहाँ पे पढ़ रहे थे, तो मेरे को बहुत अच्छा लगा।
हम्म। आपके जो एमआईटी के दिनों के दोस्त हैं, जब आप पीएचडी कर रहे थे वहाँ पे मैसाचुसेट्स में, तो उनसे कभी चर्चा होती है इन चीज़ों को लेकर?
आजकल नहीं होती थी, तब होती थी, मगर एक्चुअली मैं इस लाइन में थोड़ा और गहरे तरीके से इसलिए घुसा जब मैं बॉस्टन में था, क्योंकि वहाँ पे रामकृष्णा मिशन था, और वहाँ रामकृष्णा मिशन के जो हेड थे वो मेरे गुरुजी हैं, अभी तो नहीं रहे, वो रामकृष्ण मिशन के संन्यासी थे।
ओके। हम्म। हम्म।
तो एक तरीके से ये सब कई जो आइडियाज़ हैं वो उन्हीं से मुझे मिला।
फिर बाद में मैंने खुद अध्ययन किया। तो बहुत चर्चा होती थी उन ज़माने में, बहुत चर्चा, मैं स्वामी से ही होती थी ज़्यादा।
हम्म। जी। छह दर्शनों पर आपने खूब विस्तार से बात की, उसके बारे में बताइए।
देखिए, अब ये जब दर्शनों में आते हैं तो उसमें जो प्रेरणा मिलती है ना, जैसे उपनिषदों में, वो प्रेरणा नहीं मिलती, ये बुद्धि का इस्तेमाल है।
कपाट खुलता है।
हम्म। तो मतलब कुछ लोग ये भी कहेंगे कि बाल का बाल की खाल उखाड़ना, मगर मैं उस तरह नहीं कहता हूँ, मगर जो उपनिषदों में जो कुछ लिखा है वो कवियों के रूप, कविता के रूप में वो उभर उभर के
हम्म।
निकला। न तत्र सूर्यो भाति न चंद्र तारकम, मतलब वो कहते हैं कि वहाँ पे ना सूरज है, ना चांद है, ना बिजली है, अग्नि भी कहाँ है। तस्य भाति सर्वमिदं विभाति, मतलब कि वो परब्रह्म तेरे ज्योति से ये सब उज्जवल हो रहा है। तो उस टाइप की चीज़ें हैं जो मतलब मेरे तो रोंगटे खड़े कर देती है, बिकॉज ये रेवलेटरी स्टेटमेंट्स हैं। तो उसमें अब उसमें सिद्धांत नहीं है। जो कवियों को जो दिव्य ज्ञान मिला उसको उन्होंने कविता के रूप में उभर उभर के उपनिषदों में लिखा। जब हम ये दर्शनों में आते हैं, जिसकी बात आप कर रहे हैं, वहाँ पे लोगों ने कहा कि भाई इसका एक हम सिद्धांत रूप में इसको हम बनाएं।
कवियों ने तो अपनी बात कह दी।
हाँ, मगर कवियों की बात मानते हैं, वो श्रुति प्रमाण, उपनिषदों का प्रमाण मान के उन्होंने ये शर्त, हाँ, उसको एक फिलॉसफी, एक सिद्धांत बनाया है।
हम्म। उसका विस्तार, उसकी व्याख्या, उसके सिद्धांत।
तो उसमें बहुत सारे हैं, अब कितना समय मुझे नहीं मालूम।
जी।
तो
आप विस्तार से बताएं, हमारे पास बहुत समय है।
तो छह षट दर्शन है, न्याय, वैशेषिका, सांख्य, योगा, पूर्व मीमांस और उत्तर मीमांस।
जी।
तो ताजुब की बात एक है कि ये छह में चार तो वेदों का ऐसे ही जिक्र करते हैं कि वे वेद प्रमाण है, मगर फिर अपना सिद्धांत शुरू कर देते हैं।
हम्म।
और एक ऐसा है जो सबसे ऑर्थोडॉक्स और कंजर्वेटिव है, जिसको पूर्व मीमांस बोलते हैं, जो कर्मकांड को मानता है, वेद, हवन इत्यादि को मानता है, होम, यज्ञ जो भी आजकल भी होता है उसको बहुत मानता है, वो पूर्व मीमांस है जो जैमिनी ने बनाया।
जी।
मगर वो ईश्वर के बारे में कुछ नहीं कहता। वो ये कहते हैं,
ये चीज़ मुझे बहुत रोचक लगी जब मैंने किताब में पढ़ी ना।
बिल्कुल लिखा है पूर्व मीमांस में, तो वो आस्तिक है।
हाँ।
तो आस्तिक और नास्तिक में भी बहुत कंफ्यूजन है आजकल।
जी।
तो हमारे धर्मशास्त्रों में ये लिखा है कि जो वेद को मानते हैं, जो वेद प्रमाण को मानते हैं वो आस्तिक हैं, और जो वेद प्रमाण को नहीं मानते हैं वो नास्तिक हैं।
हाँ।
वो उसका ओरिजिनल डेफिनेशन है।
हम्म।
आजकल हम कहते हैं जो भगवान को मानता है वो आस्तिक है, भगवान को नहीं मानता वो नास्तिक है।
हम्म।
अब बौद्ध धर्म और जैन धर्म ठीक है, ईश्वर को नहीं मानते हैं, मगर वो वेदों को भी नहीं मानते, इसीलिए उनको नास्तिक बोला गया।
हम्म।
मगर हमारे आस्तिक धर्मों में पूर्व मीमांसा में वो कहते हैं कि ईश्वर की जरूरत नहीं है। ईश्वर को बोलते हैं कि वो सृष्टि करता है, ईश्वर को कहते हैं कि वो फलदाता है, मगर आप वेदों की बात मानेंगे तो वो ऑटोमेटिक हो जाता है। और वेद तो ईश्वर से नहीं निकले, वेद तो अनादि हैं, शाश्वत हैं, तो ईश्वर की क्या ज़रूरत है?
हम्म। ये पूर्व मीमांसा कहता है।
पूर्व मीमांसा कहता है, हाँ जैमिनी कहता है।
जैमिनी।
और उसके बाद जो शंकराचार्य की लाइफ में कुमारिल भट्टा थे वो भी ये थे। और शंकराचार्य ने सबसे पहले ये पूर्व मीमांस के जो तब सुरेश्वराचार्य को के साथ वेद वाद विवाद करके,
ये हम लोग थोड़ा सा फास्ट फॉरवर्ड करके आदि शंकर के समय में आ गए।
हाँ, तो उन्होंने उनको बताया कि नहीं, उपनिषद ही जो ज्ञान कांड है वही सही है। तो ये जो हमारे न्याय और वैशेषिका वगैरह जो हैं वो सांख्य और योग, उसमें हमको कई चीज़ें बताते हैं कि मैं कौन हूँ।
सांख्य और योग। जी।
तो उसमें जैसे सांख्य बोलता है कि मनस, मनोबुद्धि अहंकार चित्त, मतलब ये चार चीज़ें हैं हमारे में, मन है,
मन, बुद्धि, अहंकार और चित्त।
हाँ, और 24 तत्वों की बात करते हैं। तो उसमें जैसे ज्ञानेंद्रिय हैं, कर्मेंद्रियां हैं, पंचभूत हैं, तो ये सब का वर्णन होता है कि जैसे ज्ञानेंद्रिय मतलब जैसे आँख, कान, नाक इत्यादि, स्वाद और स्पर्श, इस टाइप की जो है उनका पूरा वर्णन होता है। फिर वो सत्व, रजस और तमस के बारे में बात करते हैं। और सांख्य में एक बहुत अच्छी बात कहते हैं कि भाई ये सब है, इसको पहले समझिए, मगर इसमें अगर हम डूबे रहेंगे तो हम दुखी रहेंगे, अगर इससे हमको मुक्त होना है तो क्या करना चाहिए?
हम्म।
तो उसमें कहते हैं ज्ञान। तो ज्ञान उसमें ये कहते हैं कि जैसे अगर आप प्रकृति है और पुरुष है, पुरुष मतलब हमारा जो अंदर की जो आत्मा है, और उस
पुरुष से यहाँ तात्पर्य मेल से नहीं है।
पुरुष का, पुरुष मतलब यहाँ पे आत्मा ही है। वो कहते हैं हर एक जीव में एक आत्मा होता है और उसके अलावा जो कुछ है वो प्रकृति है। जो मटेरियल यूनिवर्स है वो भी प्रकृति,
पुरुष और प्रकृति ये दो हैं।
प्रकृति के 24 तत्व हैं, यही ज्ञानेंद्र ये सब जो है।
हम्म।
तो कहते हैं कि इनसे मुक्त होने के लिए अगर हम अपना बुद्धि का इस्तेमाल करें, बुद्धि बोलते हैं, और बुद्धि के द्वारा अगर हम ज्ञान प्राप्त कर लें और प्रकृति को समझें कि भाई ये क्या है, तो वो शर्मा के चली जाती है, ऐसे ही लिखा है।
हम्म।
तो फिर उसके बाद हम मोह में नहीं पड़ते हैं। तो ये जो हमारे आजकल जो अनुभव हो रहे हैं, सभी जीव आपके हो रहे हैं, हमारे हो रहे हैं, इनके हो रहे हैं, तो इस अनुभवों के द्वारा, अनुभवों का मतलब क्या है, एक्सपीरियंस का मतलब क्या है, इन एक्सपीरियंसेस के द्वारा पुरुष को धीरे धीरे ज्ञान प्राप्त होता है। फिर वो कहता है कि यार ये सब तो मैंने सब कुछ देख लिया, इसके आगे क्या है, इसके आगे क्या है, What next.
What next?
तो व्हाट नेक्स्ट पूछते पूछते वो मोक्ष की तरफ चला जाता है। ऐसा है।
तो इसके अध्ययन का जैसे आपने न्याय पढ़ा, न्याय दर्शन, रीजनिंग वगैरह समझी, फिर आप वैशेषिक पर गए कि हाँ मतलब जैसे आप तो यही बता रहे हैं कि हम कैसे इनको अप्रोच करें।
देखो इसमें जब आप इतना पूछना चाहते हैं तो ठीक है, ये बहुत साइंटिफिकली लिखे गए हैं सबसे पहली बात।
जी।
तो वो कहते हैं कि ज्ञान मतलब क्या, ज्ञान का आधार क्या है,
हम्म।
पहले उसके उसका वर्णन करते हैं। तो ज्ञान वो बोलते हैं
कौतुक, सवाल पूछना।
what is the basis of knowledge, ज्ञान का आधार क्या है, ज्ञान मतलब क्या।
हाँ हाँ।
तो हर एक जो षट दर्शन है उनमें कहते हैं कि एक तो जो इंद्रियों के द्वारा हमको दे वो एक, हाँ, वो प्रत्यक्ष ज्ञान बोलते हैं।
आभास हो रहा है, दिख रहा है, सुनाई दे रहा है, महसूस हो रहा है। हम्म।
फिर वो बोलते हैं कि जो लॉजिक, जैसे कि हमने कहीं दूर में देखा कि धुआं निकल रहा है, तो उससे हम एक लॉजिक के आधार पर कहते हैं कि वहाँ पे ज़रूर आग होगी, इसीलिए धुआं निकल रहा है, तो इन्फरेंस।
हम्म। हम्म।
फिर वो बोलते हैं अनुमान, उस फिर कहते हैं उपमान, जैसे कहते हैं कि भाई जंगली गाय है, तो जंगली गाय आपने नहीं देखी, मैंने देखी है, मैं आपको समझा रहा हूँ। कहते हैं गाय जैसे होती है मगर जंगल में रहती है, तो आप जंगल में जाएंगे फिर देखेंगे ये गाय जैसे दिख रही है, तो कहते हैं हाँ ये जंगली गाय होगी, तो उपमान। इस टाइप के उन्होंने तीन चार छः आधार बनाए हैं।
हम्म।
तो फिर कहते हैं इन आधारों के ऊपर हम अपना सिद्धांत को स्थापित कर रहे हैं using these basis of knowledge. तो जैसे ये न्याय शास्त्र में वो हमारे अमर्त्य सेन ने लिखा ना आर्ग्यूमेंटेटिव इंडियन, एक्चुअली न्याय शास्त्र का बंगाल में बहुत ज़्यादा एक प्रभाव था एक टाइम में, हम्म, इसीलिए उन्होंने उस टाइप का लिखा है।
हम्म। अच्छा।
तो उसमें वाद अनुवाद मतलब आर्ग्यूमेंट के क्या क्या बेसिस हैं, कुछ सोलह उन्होंने लिखे हैं कि भाई आपके और हमारा विवाद हो तो हम क्या क्या टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं अपने आप को सही स्थापित करने के लिए, आपको गलत बताने के लिए क्या क्या टेक्निक्स हैं। लॉजिक, फिर आपकी पर्सनालिटी को अटैक करूं जो आजकल पॉलिटिक्स में होता है, इस टाइप के सोलह उन्होंने वो लिखे हैं जो न्याय में है, आर्ग्यूमेंटेटिव इंडियन। तो वैशेषिका में वो कहते हैं कि पदार्थ क्या है जिसको हम जान सकें, what is it that, what is the basis of, तो उन्होंने छह कैटेगरीज में बनाए हैं।
हम्म।
द्रव्य मतलब कि जैसे सब्सटेंस है, तो ऐसे उन्होंने छह कैटेगरीज बनाए हैं। और फिर वैशेषिका का जो एक वो है कि वो कहते हैं कि
सर आप ना ऐसे छू छू के आगे मत बढ़िए, आप तसल्ली से बताइए, कोई जल्दी नहीं हमको।
अच्छा फिर तो
हाँ। हमको लग रहा है कि बस आप ऐसे कि अच्छा ज़्यादा डीप, आप डीप आराम से बताइए।
नहीं आई हैव नो प्रॉब्लम ये तो मैंने खुद ही लिखा है तो मेरे को कोई दिक्कत नहीं है बताने।
हाँ नहीं, वो वही मुझे लग रहा है कि अच्छा ये ज़्यादा तो बिल्कुल हमारे दर्शक तो बहुत तसल्ली से पालथी मार के ये भी उपनिषद मोड में है।
अच्छा ठीक है, क्योंकि ये तो बहुत ही टेक्निकल सब्जेक्ट है।
जी।
तो जैसे चलो शुरू से शुरू करते हैं तो न्याय से शुरू करते हैं।
हाँ। न्याय से।
तो न्याय में बोलते हैं कि ज्ञान का ये चार आधार हैं।
जी।
हम्म सबसे पहले है वो कहते हैं प्रत्यक्ष ज्ञान, जो हमको इंद्रियों से सामने दिखता है, आप दिख रहे हैं,
ये मेरे सामने कैमरा है, सामने प्रोफेसर शास्त्री है, प्रत्यक्ष है।
ये आपका प्रत्यक्ष ज्ञान है।
जी।
फिर वो बोलते हैं अनुमान, जैसे इंग्लिश में लॉजिक या डिडक्शन, जैसे मैंने बोला कि वहाँ पे धुआँ है, आग नहीं दिख रही है, मगर कहीं आग ज़रूर होगी, नहीं तो वहाँ धुआँ नहीं हो सकता।
हम्म। हम्म। मुझे कट कट की आवाज़ आ रही तो मैं अनुमान लगा रहा हूँ कि कोई कीपैड पे कुछ टाइप कर रहा है।
बिल्कुल अनुमान, ये दूसरा आधार हुआ।
अनुमान।
फिर वो बोलते हैं उपमान, जैसे मैंने बोला कि जंगली गाय, जंगली गाय मैंने देखा नहीं, किसी ने बोला है कि भाई जंगली गाय जंगल में रहता है मगर बिल्कुल गाय जैसे दिखता है, तो मैं जंगल में गया और मैंने देखा कि भाई ये तो गाय जैसा है, मगर उसके पास जाऊँ तो वो बिल्कुल जंगली जैसा है, मगर दिखता तो गाय है, ज़रूर वही जंगली गाय होगा जो जिसने जिसने मुझे बताया था, किसी ने बताया था।
हम्म। हम्म।
तो वो उसको बोलते हैं कि
कोई मेटाफर, उदाहरण लेके और रिलेट करना, कंपेयर करना, तो एक नई चीज़ तक पहुंचना।
कंपैरिजन, कंपैरिजन, उपमान, उपान।
जी।
और चौथा वो बोलते हैं
जैसे हम लोग बोलते हैं कि साहब सचिन तेंदुलकर के खेलने में हम लोगों को लोग बताते थे कि साहब विव रिचर्ड्स हाँ इतने बेखौफ हो गए।
दिखता है।
इनफैक्ट आज भी मैं जब रवि शास्त्री का एक आलेख पढ़ रहा था इंडियन एक्सप्रेस अखबार में, तो वो विव रिचर्ड्स और सचिन तेंदुलकर का जिक्र था विराट कोहली की भय मुक्त बल्लेबाजी में।
आजकल तो विराट कोहली फिर से फॉर्म में आ गया।
अरे वी आर रिलीव्ड.
हाँ, we are relieved. और तीन हो गए। चौथा प्रमाण जो है वो शब्द प्रमाण बोलते हैं। शब्द का सीधा जिक्र है वेदों का, कि वेद में जो लिखा है वो प्रमाण है। अब वो बोलेंगे साइंटिफिक नहीं है, कई लोग बोलेंगे कि भाई वेद को क्यों माने हम।
जी।
तो मैं अपने दोस्तों को पूछता हूँ कि भाई आप थियरी ऑफ रिलेटिविटी मानते हैं? कहते हैं हाँ मानता हूँ। मैंने कहा क्यों मानते हैं? कहते हैं साइंटिफिक है। तो साइंटिफिक क्यों है? फिजिक्स में है, प्रोफेसर आइंस्टाइन, अल्बर्ट आइंस्टाइन ने बोला है। मैंने कहा तुमने उसे पढ़ा है? कहते नहीं पढ़ा नहीं है। तो फिर क्यों मानते हो आप? क्योंकि आइंस्टाइन ने बोला और बाकी जो साइंटिस्ट है जो पढ़ते हैं, जो ज्ञानी है, सब लोग कहते हैं कि भाई थियरी ऑफ रिलेटिविटी बहुत प्रचंड और बहुत ही, तो इसके लिए हम मानते हैं।
उन्होंने साखी दी उस शब्द की।
तो इसी को शब्द प्रमाण बोलते हैं, इसी को वेद प्रमाण बोलते हैं। तो ये भी कह रहे हैं कि भाई जनता जनार्दन उस जमाने में इतना सारा अध्ययन ना कर पाए, मगर वेद में लिखा है और शब्द प्रमाण को आप्त पुरुष मतलब जो ज्ञानी व्यक्ति है वो भी कह रहा है, वेद भी कह रहा है, तो ये भी एक प्रमाण है। तो ये चार आधार हैं।
हम्म।
ज्ञान के। तो इस चार आधारों को मानते हुए फिर अपनी वो सिद्धांत को न्याय आगे जाके बढ़ाता है।
हम्म।
तो इसमें फिर वो बोलते हैं कि ज्ञान तो हुआ, मगर ये ज्ञान सही है कि गलत है, ये हम कैसे पता करें?
हम्म। कहीं ये व्हाट्सएप फॉरवर्ड तो नहीं?
व्हाट्सएप फॉरवर्ड तो नहीं, वो चश्मा क्या दिन गवाही बोलते हैं, मगर उसी इंसिडेंट को चार लोगों से पूछो तो अलग अलग बताते हैं।
हाँ जी हाँ जी। जी।
तो ये न्याय मानता है कि ज्ञान तो हुआ मगर ये ज्ञान सही है कि नहीं, इसको कैसे हम करें? तो वो इसको कहते हैं कि ये फिलोसॉफिकली इसका कोई रेजोल्यूशन नहीं निकल सकता है।
हम्म।
तो वो ये कहते हैं कि इसको हम जैसे साइंस में बोलते हैं रिपीटेबिलिटी, उस ज्ञान को अगर हम फिर से इस्तेमाल करें और वही परिणाम निकला जो इधर और उधर
मैं एक गेंद यहाँ छोड़ूं तो भी नीचे जाएगी, ध्रुव पर जाकर छोड़ूं तो भी नीचे जाएगी।
हाँ हाँ तो बारह और आपने किया, इसने किया, उन्होंने किया, सबने किया, सबका होता है तो कहते हैं कि शायद ये सही है।
हाँ। हाँ, ये भी छोड़ें तब भी नीचे जाएगी। हाँ। हम्म।
तो ये वो कहते हैं
क्योंकि शाश्वत है।
शाश्वत है। साइंस में उसको रिपीटेबिलिटी बोलते हैं, मतलब उस हाँ हाँ हाँ।
हम्म। उसको दोहराया जा सकता है और सही सेम परिणाम आए।
फिर न्याय को तर्कशास्त्र बोलते हैं। तर्क का मतलब तो हम जानते ही हैं। तो उसमें उन्होंने बहुत सारे टेक्निक्स बताए कि भाई विवाद में जैसे डिबेट में या डिस्कशन में क्या टेक्निक्स यूज़ कर सकते हैं। उन्होंने पूरे सोलह लिखे हैं, तो पूरे सोलह तो मैं नहीं बताऊंगा, बट उसमें कहते हैं कि डाउट ऐसा क्यों है, ऐसा सही है कि नहीं, आप कैसे कह सकती है।
हम्म। हाँ, किसी ने कहा कि साहब देश की ऐसे तरक्की हो रही है, ऐसे नहीं हो रही है, एक आंकड़ा दिया, तो इसका स्रोत क्या है, ये आंकड़ा कैसे कलेक्ट किया गया, वो डाउट क्रिएट करना।
हम्म। हाँ हाँ, ये सही ये सही है कि ये गलत है।
हम्म।
फिर एक है कि जैसे आर्ग्यूइंग कंस्ट्रक्टिवली, मतलब कि प्रमाण दे के बताना। फिर कहते हैं कि अरे तू सब बकवास कर रहा है, ये तो गलत है, ये तो हो ही नहीं सकता, ये तो ऐसे कैसे हो सकता है। फिर आ, मतलब कुछ जैसे फेक न्यूज़, कुछ भी लगा दो और उसको पूरे मतलब कॉन्फिडेंस के साथ बोलो, जोर जोर से बुलाओ।
हम्म। जोर जोर से दोहराओ।
फिर जो शाश्वत या जो एस्टेब्लिश फैक्ट्स हैं उनके बारे में उसको यूज़ करो, इस इत्यादि उन्होंने कई सारे टेक्निक्स दिए हैं। कहते हैं कि भाई इससे हम
ये हमारे जो पार्ट अलग अलग पार्टियों के प्रवक्ता आते हैं टीवी डिबेट्स में, वो तो बड़े माहिर जान पड़ रहे हैं, हैं न्याय शास्त्र को पढ़ के आए हैं।
हाँ, वो इसमें बहुत हाँ वो न्यायशास्त्र हम्म, फिर न्यायशास्त्र बाद में, शुरू में नहीं, मतलब क्योंकि न्यायशास्त्र के कई भाष्य और टीकाएं बाद में लिखी गई, तो वो ये कहते हैं कि भाई ये भगवान है कि नहीं,
हम्म।
इसको भी वो न्यायशास्त्र के तर्क के आधार पर वो स्थापित करना चाहते कि ईश्वर है। तो उनके वो चार आर्ग्यूमेंट हैं कि ये जो पूरा विश्व, ये जो प्रपंच है, कहीं ना कहीं से तो आया होगा।
ऐसी थोड़े आ गया। मतलब उनका जो कह रहा है, आप माने या ना माने वो बात अलग है।
जी जी।
फिर वो कहते हैं कि ये पूरे विश्व में एक ऑर्डर है। मतलब सुबह सूरज इधर से निकलता है, शाम को उधर से डूबता है, 28 दिनों में चंद्रमा वो करती है। तो पूरा जो हमारा जो प्रपंच है उसमें एक एक रित रितम बोलते हैं, एक ऑर्डर है। तो ये कहाँ से आया? फिर तीसरा ये बोलते हैं कि एक मॉरल ऑर्डर, मुझे सच क्या है, झूठ क्या है, प्रेम से रहना चाहिए, घृणा नहीं करना चाहिए। अगर आप प्रेम से रहेंगे तो आपको खुशी मिलेगी, आप दूसरों के साथ ईर्ष्या या घृणा करेंगे तो आपको अंदर से दुख होगा, आपका जो अंदर का जो <laughs> ब्लड प्रेशर बढ़ेगा, आपका हेल्थ ख़राब हो जाएगा। तो हर एक चीज़ में एक एक ऑर्डर है, मॉरल ऑर्डर और फिजिकल ऑर्डर है। ये कहाँ से आया, ये कहाँ से आया? और फिर चौथा वो देते हैं कि भाई किसी ने आज तक स्थापित तो नहीं किया कि ईश्वर नहीं है, किसी ने कंस्ट्रक्टिवली, सब ये कहते हैं कि हमें मालूम नहीं है, मगर किसी ने बोला नहीं है। तो इस टाइप के वो आर्ग्यूमेंट्स वही तर्कशास्त्र के आधार पर वो स्थापित करना चाहते हैं कि ईश्वर है। बाद में, शुरू में उन्होंने नहीं कहा, बट उनके जो बाद में डाउन द सेंचुरीज जो अलग अलग कमेंट्रीज थी, जो भाषाएं थी, उन्होंने वो ये कहते हैं। फिर ईश्वर क्या है? तो ईश्वर जो है वो नॉन मटेरियल है। अब हिंदी में नॉन मटेरियल को क्या कहते हैं आप बताइए? मतलब आत्मा है।
मटेरियलिस्टिक के लिए भौतिकवादी शब्द इस्तेमाल करते हैं कि जो जिसकी फिजिकली प्रेजेंस दिखे।
हाँ हाँ, तो अभौतिक बोलिए।
हाँ जी, अभौतिक शब्द।
हाँ, अभौतिक है और स्पिरिट है, मतलब आत्मा है। तो ईश्वर उस टाइप का है, तो ईश्वर का कोई ऐसे टेबल कुर्सी जैसा नहीं है।
हाँ, कि ये ईश्वर हो या ईश्वर कोई जीता जागता सामने सदैव नहीं है।
हाँ, मगर ईश्वर जो है वो धरता करता है पूरे प्रपंच का, पूरे विश्व का। He is the prime mover और सृष्टिकर्ता भी है। और
तो ऐसे सुनने में लग रहा है जैसे कोई कॉस्मिक एनर्जी की बात कर रहा है जो लगातार,
कॉस्मिक एनर्जी की ही बात कर रहे हैं। कॉस्मिक एनर्जी बिल्कुल आप सही हैं। मगर जैसे हमारा जो, हमारी जो आत्मा है वो भी अभौतिक है और ईश्वर भी अभौतिक है।
हाँ, कि कैसी दिखती है, कैसी है, है नहीं कुछ।
हमारे अंदर आत्मा है, सब लोग, कई लोग मानते हैं, मैं भी मानता हूँ, मगर उसको मैंने देखा नहीं है। ईश्वर भी उसी टाइप का, मगर ईश्वर और आत्मा में फ़र्क बता रहे हैं।
जी।
ईश्वर जो है वो सृष्टि करता है, वो फलदाता है, वो पूरे विश्व का मालिक है, मगर जो आत्मा है उसमें वो ताकत नहीं है। वो ये कहता है, न्याय बोलता है।
पर वो हमारे शरीर की तो मालिक है।
शरीर के तो मालिक है, शरीर का मालिक है, मगर पूरे विश्व का नहीं है।
फिर वो आ, कहते हैं कि
पर जो वो फिर बोलते हैं कि मेरे अंदर भी वो डिवाइन है, मेरे अंदर भी वो आत्मन शब्द बहुत इस्तेमाल होता है वेदों में, है ना?
बिल्कुल बहुत।
ब्रह्मात्म, परमात्मा, जो आत्म पर ही आके।
अयम आत्मा ब्रह्मा अहम ब्रह्मास्मि अयम आत्मा ब्रह्मा ये तो महावाक्य है मांडुक्य का अयम आत्मा ब्रह्मा।
हाँ।
तो ये आत्मा और ब्रह्म एक ही है।
पर आप यहाँ कह रहे हैं कि वो अलग है।
ये ये तो न्याय कह रहा न्याय न्याय दर्शन न्याय दर्शन कह रहा है।
न्याय दर्शन, हाँ न्याय दर्शन, आपसे तात्पर्य कि न्याय दर्शन इसको अलग मान रहा है।
हाँ न्याय दर्शन इसको अलग मानता है।
हम्म।
और फिर वो कहते हैं कि हर एक आत्मा अलग है, मगर एक ही टाइप मतलब उसमें कोई फ़र्क नहीं है। और मोक्ष का मतलब ये है कि वो ज्ञान प्राप्त हो जाए। तो
कि किसी में कोई फर्क नहीं है।
नहीं कि मैं प्रकृति से अलग हूँ, ये मतलब जब उसको ज्ञान प्राप्त होता है तो उसको मोक्ष मिलता है। और मोक्ष का भी उन्होंने
डुअलिटी का बोध खत्म हो जाता है, अदरनेस का बोध खत्म हो जाता है,
ड्युअलिटी का बोध खत्म हो जाए तो आप अद्वैत अद्वैत में चले गए।
मोक्ष।
ये अद्वैत नहीं है, न्याय अद्वैत नहीं है।
आ,
अद्वैत में वो है जो आप कह रहे हैं, न्याय अद्वैत नहीं है।
हाँ।
न्याय में ये कहते हैं कि ज्ञान मतलब हर एक जो विश्व में हर एक चीज़ के बारे में हमको उसका तत्व समझ में आ जाए तो हमको ज्ञान प्राप्त हो जाता है।
हम्म।
मतलब एक छोटा सा उदाहरण दूंगा। अब मैं सुंदर नारी के पीछे भागूं तो जवानी के जोश में बहुत मज़ा आता है, फिर बाद में पता चलता है यार इसमें बहुत सारी समस्याएं हैं।
हम्म। हम्म।
हर एक चीज़ में, जिस भी चीज़ के पीछे हम भागें, मुझे प्रधानमंत्री बनना है, मुझे मुख्यमंत्री बनना है, कुछ भी बनना है, तो हम उस धारा में बेचैन होके उसके पीछे भागते रहते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
मगर जब ज्ञान प्राप्त होता है कि भाई उसको प्राप्त करके ही मुझे कभी आनंद नहीं मिलेगा, तो हर एक चीज़ से हम मुक्त हो जाते हैं धीरे धीरे और अंदर का ज्ञान हमको मिलता है। वही आपने ब्रेडन एंड का पता है ना, when all the desires are loosened, man becomes immortal here itself.
हम्म।
तो इसमें वो कहते हैं कि तब आपको मुक्त मिल, मोक्ष मिलता है। और न्याय का जो आज हर एक जो उसका एक क्या बोलें माने, वो है तर्क, लॉजिक। तो लॉजिक को उन्होंने एस्टेब्लिश किया और ये लॉजिक को हम बाकी आ, ये जो षट दर्शन है उसमें भी हम लॉजिक को मानते हैं।
हम्म।
तो ये है न्याय। वो पहले बोलता है कि भाई
वो तो अभी तक कोडिंग में भी चला आ रहा है लॉजिक,
लॉजिक को तो मानना पड़ता है, तो सबसे पहले न्याय में ये लॉजिक के बारे में यूज़ किया।
तर्क।
तो ये वैशेषिका में भी ऐसे ही शुरू करते हैं कि भाई ज्ञान के आधार क्या है, तो उनके जो ज्ञान का आधार है वो बिल्कुल सेम जैसे इसमें है कि भाई प्रत्यक्ष ज्ञान, अनुमान, उपमान इत्यादि।
हम्म।
मगर हाँ, तो वैशेषिका में अलग क्या होता है कि
अलग कहाँ होता है?
किसी चीज़ के बारे में जानने का मतलब क्या है? What is it that can be known तो वो कहते हैं कि जो पदार्थ है उसको हम जान सकते हैं और उसके हम पूरी उसका वर्णन भी कर सकते हैं।
hmm.
तो that can be known which can be described and which can be categorised
वो जो ज्ञेय प्रमेय अभिज्ञेय
वही जो ज्ञेय प्रमेय अभिधेय है तो जो पदार्थ क्या है मतलब किसी चीज़ के बारे में जाने पदार्थ क्या है तो पदार्थ के तीन लक्षण बोलते हैं। एक तो है ज्ञेय मतलब उसको हम जान सकते हैं, उसको हम प्रमेय कर सकते हैं मतलब उसको हम अपने दिमाग में उसको उसका एक हाँ थियराइज कर सकते हैं और उसका वर्णन कर सकते हैं।
थ्योराइज कर सकते हैं।
तो ये जो छह पदार्थ हैं उनके बारे में उन्होंने बोला। तो छह है क्या द्रव्य? मतलब ये टेबल कुर्सी ये सब सब
द्रव्य नॉट द्रव मटीरियल
मटेरियल द्रव्य हाँ। फिर गुण। तो गुण भी एक वो कहते हैं कि एक पदार्थ है। कर्म कर्म को भी पदार्थ मानते हैं। फिर वो सामान्य है मतलब जैसे कैसे बोलूँ? अब इसी टाइप का अगर दूसरा एक वो हो तो सामान्य है।
टेबल हो स्टूल हो सामान्य।
मतलब ये ये भी लकड़ी का बना हुआ वो भी लकड़ी का बना हुआ।
हाँ।
हम्म। फिर वो बोलते समवाय मतलब दो चीज़ें ऐसी हैं जिनके जो बिल्कुल ही ऐसे हैं कि उनका हम अलग भी नहीं कर सकते।
हम्म।
जैसे आपकी आत्मा और मेरी आत्मा मान लीजिए सेम है उसमें कोई फ़र्क ही नहीं है।
हम्म।
तो उसको समवाय बोलते हैं और बाद में उन्हें अभाव भी बोला कि जो है ही नहीं तो ये सात छः या सात पदार्थों का उन्होंने वर्णन किया और इसलिए क्या है कि कहते हैं कि इसके द्वारा हम ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं। क्यों? ज्ञान मतलब क्या है जिसको हम जान सके? What is it that can be knowing उसका उन्होंने ये छह पदार्थ बोले। तो वैशेषिका एक वो है स्तंभ। दूसरा वो बोलते हैं कि ये सबसे फ़ेमस है वैशेषिका में कि इसका कारण क्या है? इसके अंदर क्या है? इसके अंदर क्या है? उसका क्या कारण है? तो कहते हैं कि अगर हम ये प्रपंच का इस टाइप का हम तो अंत में वो एटम्स में चला जाता है।
Everything leads to atom
मतलब उस जमाने में कि उसके परे हम नहीं जा सकते। एक
बेसिक यूनिट पे पहुँच गए हैं।
बेसिक यूनिट है। तो वैशेषिका में ये कहते हैं कि ये बेसिक यूनिट है। मगर वो हमारे जो आत्मा है, हमको जैसे मोक्ष मिलता है, वो बिल्कुल न्याय जैसा ही है। फिर आया सांख्य। आपके पास समय है तो मैं बोलता रहूँगा।
हम्म। आप बोलिए।
तो सांख्य जो है, सांख्य का बहुत प्रभाव है। जैसे भगवत गीता में एक चैप्टर है सांख्य योग।
जी।
हम्म। तो सांख्य जो है वो कपिल मुनि को बोलते हैं कि उन्होंने लिखा है, मगर उनका जो ओरिजिनल टेक्स्ट है वो मिला नहीं, मगर उनका जो उनकी कारिका है वो ईश्वर कृष्णा का है, तो वो सांख्य की कारिका है। तो सांख्य में, सांख्य का मतलब है गिनना। तो वो 24 संख्या तो 24 तत्वों की बात करते हैं।
संख्या।
तो सांख्य में सबसे पहले क्या आता है कि दो चीज़ हैं मूल आधार इस इसमें एक है पुरुष और एक है प्रकृति। तो पुरुष है आत्मा और प्रकृति आत्मा के अलग जो अलावा जो कुछ है वो प्रकृति है। हमारा देह, हमारा दिमाग, हमारे इंद्रियाँ, हमारे सपने, हमारे सोच, सब कुछ जो है वो है प्रकृति। तो प्रकृति का वो पहले वर्णन करते हैं कि प्रकृति में और प्रकृति को हम कैसे उनका वो होता है, वो कहते हैं कि गुणों के द्वारा हम करते हैं। तो ये क्या गुण है? सत्व, रजस और तमस। तो सत्व मतलब जैसे हम महात्मा को मानते हैं, जो सत्व मतलब जो शांत रहता है, जो समन्वय रहता है, जो तेज है जिसमें, जिसके मन में वो है सत्व।
हम्म। हम्म।
और रजस मतलब एक्टिविटी, एक्शन, एनर्जी, वो रजस है। और तमस मतलब जो थोड़ा ढीला है और सोता रहता है और लेजी है, उसको वो तमस मानते हैं। कहते हैं ये तीनों तत्व ऐसा नहीं है कि एक में ये है दूसरे में ये है, ये तीनों तत्व आप में भी है, मुझमें भी है। सुबह तमस ज़्यादा होगा और <laughs> शाम को शायद सत्व ज़्यादा होगा, बीच में रजस ज़्यादा होगा और अलग अलग टाइम पे ये होगा, प्रपोर्शन चेंज होता रहता है।
प्रोपोर्शन चेंज होता रहता है। It's like कफ पित्त एंड वात, सबके शरीर में है उसका परिमाण के हिसाब से।
तो उन उनके उस मेंटल स्टेट के द्वारा हम प्रपंच को का बोध होता है हमें, we get knowledge through that.
हम्म।
अब उसके बाद वो कहते हैं कि ये जो प्रकृति है, है क्या? तो सबसे पहले वो कहते हैं कि वेद तो प्रमाण है, मगर मुक्ति या मोक्ष प्राप्त करने के लिए हमको ये पहले ये चीज़ें समझनी चाहिए, इसीलिए सांख्य में ये सब लिखा गया है। तो ये प्रकृति में वो 24 तत्व मानते हैं। तो पुरुष को तो तत्व मानते नहीं क्योंकि वो शाश्वत है। प्रकृति में सबसे पहले वो बोलते हैं महत, मतलब कि सेम कॉज टू कॉज, मतलब ये कहाँ से आया, इसका मूल आधार क्या है, वो कहते हैं वो महत है। तो ये सूरा पूरा प्रपंच कहाँ से निकला, वो महत से निकला। तो वो सबसे पहला तत्व है, वो यूनिवर्सल एस्पेक्ट में है। पर्सनल एस्पेक्ट में वो बोलते हैं कि प्रकृति और पुरुष का जब वो होता है, यूनियन होता है, मेल होता है, तो सबसे पहले वो कहते हैं कि बुद्धि, बुद्धि इज़ द फर्स्ट तत्व जो इंडिविजुअल लेवल पे आता है। तो बुद्धि का मतलब ये नहीं कि इंटेलिजेंस, बुद्धि का मतलब है कि बोध करने का जो जो शक्ति होती है, जो मतलब बाहर दिखता है, अच्छा क्या है, बुरा क्या है, और ऑफ कोर्स इंटेलिजेंस, ये सब बुद्धि में आता है। तो सबसे पहले प्रकृति और पुरुष के मेल से ये बाहर की दुनिया का बोध करने का जो तत्व होता है वो है बुद्धि। तो यूनिवर्सल एस्पेक्ट में महत है और इंडिविजुअल एस्पेक्ट में वो है बुद्धि। तो ये सबसे पहला प्रकृति का है। वहाँ से फिर वो कहते हैं अहंकार निकलता है। अहंकार का मतलब केवल गर्व और ये नहीं, अहंकार का एक्चुअली मतलब है कि मैं अपने असली तत्वों को भूल के मैं अपने आप को इस देह और बुद्धि के साथ हम आइडेंटिफाई कर लेते कि मैं ये बुद्धि, मैं ये ये मेरा देह है, ये मेरा बुद्धि है, मैं ये हूँ, मैं Trilochan Shastry हूँ, मैं प्रोफेसर हूँ, ये सब अहंकार है।
हम्म। हम्म।
इसका मतलब ज़रूरी नहीं है कि मैं बहुत घमंडी हूँ। The false identification of the individual jeev with everything other than prakriti, that is what the ahankar is, basically mind and body, उसके साथ जो होता है।
हम्म।
फिर अहंकार के बाद मन आता है, मनस, मन है। और मन के बाद वो बोलते हैं चित्त। चित्त मतलब कि जैसे योगा वशिष्ठ, वो योग वशिष्ठ कह रहा हूँ, योग सूत्र में भी लिखा है, योग चित्त वृत्ति निरोध। चित्त का मतलब है कि जो भी हमने किया है, जो भी हमने सोचा है, जो भी हमने देखा है, जो भी हमने पढ़ा है, जो भी हमने बोला है, आपसे सुना है, वो हमारे मन के अंदर चली जाती है यादों में।
हम्म।
तो वो द स्टोर हाउस जिसमें ये सारी चीज़ें अंदर हैं, बच्चे में भी होती हैं, आप में भी है, बूढ़े में भी हैं, दैट स्टोर हाउस को वो चित्त बोलते हैं। तो ये चार, चौथा तत्व हुआ।
हम्म।
तो ये चार हो गए। फिर वो बीस वो बोलते हैं, तो उसमें है सबसे पहले आते हैं ज्ञान ज्ञानेंद्रिय, ज्ञानेंद्रिय, कर्मेंद्रिय, तन्मात्रा और पंचभूत।
हम्म।
तो ज्ञानेंद्रिय तो सिंपल है, जो हमारे कान, नाक, हाँ।
आँख, नाक, कान, जी।
और कर्मेंद्रिय बोलते हैं हाथ, पैर, और फिर शौच और वाच और जो रिप्रोडक्शन कैसे बोलेंगे हिंदी में,
हम्म। प्रजनन से जुड़ा हुआ जो भी सिस्टम है।
हाँ, तो ये पांच कर्मेंद्रियां हैं।
हम्म।
तो पांच ज्ञानेंद्रिय, पांच कर्मेंद्रिय। तो ये कहते हैं कि जो अंतःकरण है हमारा, वो है बुद्धि, अहंकार और मन, ये अंतःकरण है।
हम्म। हम्म।
और बाहर करण है ये ज्ञानेंद्रिय। और तो इन इनके द्वारा हम ज्ञान प्राप्त करते हैं, कर्मेंद्रिय और ज्ञानेंद्रिय के द्वारा। फिर वो पंचभूता की बात करते हैं, तो पंचभूत तो मटेरियल जो भौतिक प्रपंच है उसके बारे में बात कर रहे हैं।
हम्म।
तो वो पांच तत्वों को मानते हैं। उसमें सबसे पहले वो आकाश, फिर वायु, उसके बाद वो मानते हैं कि ये जो
भूमि,
नहीं, भूमि अंत में आता है, भूमि के पहले पानी आता है, हाँ अग्नि,
अग्नि, क्षिति जल पावक गगन समीरा, पंच तत्व बन मिला शरीरा।
बस ये जो पंचभूत है। और वो क्या, और वो ये भी बोलते हैं कि हमारे जो जो इंद्रियां हैं, तो जो भूमि है वो पांचों इंद्रियों के साथ उसका हम अनुभव कर सकते हैं, मगर पानी है तो पानी का स्वाद नहीं होता है,
हम्म। हम्म।
उसका स्मेल नहीं होता है। अग्नि है तो उसमें हीट होता है, मगर उसमें हम उसको स्मेल नहीं कर सकते। ऐसे वो कहते हैं कि एक एक इंद्रिय को बढ़ाते रहते हैं। तो जैसे आकाश है तो आकाश से साउंड साउंड निकलता है तो हम केवल कानों से सुन सकते हैं,
देख सकते हैं, टेस्ट नहीं कर सकते हैं।
और वायु जो है उसको हम स्पर्श भी कर सकते हैं। तो एक एक इंद्रिय जुड़ता रहता है।
हम्म।
तो ऐसे वो पंचभूत बोलते हैं। तो वो कहते हैं पंचभूत जो है वो तमस से निकले हैं क्योंकि उसमें चेतना नहीं है। ये जो भौतिक दुनिया है उसमें चेतना नहीं है, इट इज़ इनर्ट. सो वो तमस से निकले हैं वो कहते हैं।
हम्म। हम्म।
और जो पहले जो दस थे वो सत्व से निकले थे।
हम्म।
तो ये हो गए तीन तीन जो है ज्ञानेंद्रिय, कर्मेंद्रिय और पंचभूत। अंत में वो बोलते हैं कि ये है तन मात्रा, मतलब जो कुछ हम अनुभव करते हैं वो अंदर चला जाता है।
हम्म।
तो जैसे आ, कोई कुछ सुना तो हम रात को सपने में भी सुनते हैं, देखते हैं, तो ये हमारे चित्त में है और वो फिर से उभर के निकलते हैं, तो वो तन्मात्र के रूप में हमारे अंदर चले जाते हैं।
हम्म। हम्म।
और वो कहते हैं, ये सांख्य में कहता है कि जब हमारी मृत्यु होती है तो बाकी सारी जो चीज़ें हैं वो चली जाती है, जो तन्मात्र रूप के में हमारे चित्त में जो हैं वो अगले जन्म में फिर से प्रकट होती हैं।
हम्म।
Whatever are our stored experiences, memories, sanskars, वो अगले जन्म में फिर से इन द सटल फॉर्म वो अगले जन्म में फिर से वो प्रकट होती है। तो ये कहते हैं कि ये 24 हमारे जो तत्व हैं वो प्रकृति के हैं। बुद्धि, अहंकार, मन, चित्त, ये चार हो गए। और ये जो 20 हैं, ज्ञानेंद्रिय, कर्मेंद्रिय, तन्मात्र और पंचभूता, ये पाँच इंटू चार बीस और ये चार, ये जो चौबीस जो हैं ये हमारे ये ये प्रपंच का उन्होंने एक वो दिया है।
हम्म। हम्म।
इसको एक्चुअली और रजस सत, ये भगवत गीता भी मानती है और बाकी लोग भी मानते हैं, मगर उसका जो कंक्लूजन है, उनका जो सिद्धांत है उसको नहीं मानते हैं, मगर उनका एनालिसिस को मानते हैं सांख्य में।
हम्म। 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 हम्म।
फिर सांख्य में कहते हैं कि भाई हमको अगर ये सब क्यों हो रहा है, ये सब अनुभव क्यों हो रहे हैं, ताकि पुरुष को प्रकृति से मुक्ति मिले। वो मुक्ति कब मिलती है? जन्म जन्म में उनको अलग अलग अनुभव होते हैं, अनुभवों के द्वारा उनका ज्ञान बढ़ता है और अंत में उसको मुक्ति मिल जाती है।
हम्म।
व्हाट नेक्स्ट, व्हाट नेक्स्ट जो आप कह रहे थे।
हम्म।
तो ये हो गया सांख्य।
उसके बाद योग है, योग तो सबसे फ़ेमस है, तो सबसे फ़ेमस है पतंजलि योग सूत्र।
जी।
मगर योग में जो उसका जो बिगिनिंग एंड डेफिनेशन वर्णन जो भी बोलिए व्याख्या वो दूसरे सूत्र में है, योग चित्त वृत्ति निरोध। योग का वो एक डेफिनेशन। योग क्या है? जो चित्त है, जो हमारे मन में जो भी सारे संस्कार,
चंचल मन अति रैंडम।
हम्म, उसके जो वृत्ति है, मतलब जो चंचलता है, उसको कंट्रोल करना।
हम्म।
तो बाइबल में कहता है be still and know that you are God, मतलब कि मन को शांत करिए और ऑटोमेटिक अंदर से
ईश्वरी तत्व की अनुभूति करिए।
ऑटोमेटिक उसमें मतलब यही है सच। तो उसका फिर वो कैसे करते हैं करके वो योग सूत्र में लिखा है। अगर उसके बारे में बात करना है तो मैं पाँच मिनट उसके बारे में कह सकता हूँ।
बताइए बताइए।
तो योग सूत्र में मतलब उसका बेसिक जो थ्रस्ट है वो है कंसंट्रेशन ऑफ माइंड, मन को एकाग्रित करना।
हम्म।
और ये एक साइकोलॉजी उनको उस ज़माने में समझ में आई कि जब मन बिल्कुल एकाग्रित हो जाता है, बिल्कुल कॉन्सेंट्रेटेड हो जाता है, तो अपने आप में वो शांत हो जाता है और स्थिर हो जाता है। तो जब मन शांत और स्थिर हो जाता है तो अपने आप से दिव्य ज्योति हमको ज्ञान प्राप्त होती है। तो the whole technique of yoga is concentration of mind. मैं थोड़ा सा डाइग्रेशन करता हूँ।
जी।
तीन चार साल पहले यहाँ पे आपके जेएनयू में दलाई लामा जी ने एक कॉन्फ्रेंस किया था,
हम्म।
Madhyamaka philosophy of Buddhism and quantum mechanics, जो भी था उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। तो थ्रू मतलब इत्तेफाक से उनके साथ ही मैंने टेबल पे लंच किया। एक फ्रांस के जाने माने क्वांटम फिजिसिस्ट थे, अरुण शोरी जी थे, मेरा जो मित्र मैं बता रहा था महान मित्र जो संन्यासी वो थे और मैं थे। मैं थोड़ा अग्रेसिव हूँ तो मैंने कहा योर होलीनेस आपसे हम कुछ प्रश्न पूछ सकते हैं? यस यस। तो उनका जो एड था वो कहते हैं कि वो हिंदी सिक्स नहीं समझ में, तो मैंने ज़्यादा उनके साथ अंग्रेजी में बात की। तो मैंने कहा कि दलाई लामा जी आपने कहा मंच पे बैठे हुए कि मैं बूढ़ा हो गया हूँ, मैं ढाई बजे उठ के मैं ध्यान करता हूँ और अभी मेरे को लंच के बाद मैं जाके थोड़ा रेस्ट लूँगा, तो मुझे आज्ञा दीजिए करके लंच करके। तो मैंने कहा ये ध्यान क्या करते हैं आप? मैंने कहा कि इससे बढ़िया व्यक्ति कौन मिलेगा सामने बैठे हुए हैं। तो तब तक तो ऐसे हँसते हँसते जॉली थे, तो फिर बिल्कुल सीरियस हो गए। कहते हैं ध्यान के दो टेक्निक होते हैं, एक है कॉन्सेंट्रेट माइंड, ये योग है, ये योग सूत्र में लिखा है, एकाग्रित। दूसरा है वो कहते हैं एनालिसिस, वो अपनी भाषा में कह रहे थे कि अपने आप को, जैसे साक्षी भाव विपासना में भी बोलते हैं, अपने आप को अपने जो ख्याल हैं, जो अपने थॉट्स हैं, उससे आप परे कर लो, डिटैचमेंट, मगर अपने थॉट से भी detach.
डिटैचमेंट,
We identify with the thoughts. जो भी हमारे दिमाग में आ रहा है सोचता है कि मैं वो हूँ, कह रहे आप थोड़ा पीछे हटिए और अपने ख्यालों को भी आप देखते रहिए, साक्षी भाव से देखिए, तो उससे वो धीरे धीरे शांत हो जाते हैं। ये एक्चुअली ज्ञान मार्ग है, विवेकानंद भी बोलते हैं। तो योग में जो है वो कंसंट्रेशन वाला मेथड पतंजलि योग, क्योंकि जो आम
this is what Dalai Lama does, है ना?
वो एडवांस आदमी है सर, वो ऑर्डिनरी आदमी नहीं है, महान आदमी है।
हाँ जी।
तो उस लेवल पे पहुंचने के लिए पहले थोड़ा हमको ये योग भी करना हो। जो ये, जो मेरी टिप्पणी है कि ऑर्डिनरी पीपल लाइक अस, अगर हमको स्पिरिचुअल लाइफ लीड करना है तो कंसंट्रेशन के द्वारा ही हम उस लेवल पे पहुंच सकते हैं।
हम्म।
तो योग सूत्र में ये लिखा है, दैट्स अ बेसिक टेक्निक।
हम्म।
तो उसमें भगवत गीता में भी लिखा है, वो योग जो चैप्टर है उसमें भगवान श्री कृष्ण बोलते हैं कि मन को शांत करो, मन को एकाग्रित करो। तो अर्जुन कहता है कैसे हो सकता है, मन तो इतना चंचल है, हवा से भी चंचल है, इसको हम कैसे इसको करें, वश में कैसे लाएं। तो भगवान श्री कृष्ण मानते हैं कि यह सही है। तो उनका जो वो फेमस से है कि अभ्यास है न तो कौन्तेय, यह हो सकता है, वैराग्येन च गृह्यते।
प्रैक्टिस लगातार की।
हाँ, बस लगे रहो उन्हें भाई। तो योग है। अब योग में वो कहते हैं कि हम दुखी क्यों हैं, पहले ये शुरू करता है।
हम्म।
तो कहते हैं कि छह कारण हैं। एक है अविद्या, इसका कोई वर्णन की जरूरत नहीं है। दूसरा बोलते हैं अस्मिता। अस्मिता मतलब कि रॉन्ग आइडेंटिफिकेशन विद बॉडी, मैं ये देह हूँ, मैं ये मन हूँ। हम इससे इतना आइडेंटिफाई करते हैं, इसकी वजह से भी हम दुखी होते हैं। बात तो सही है, अगर आपके मन में कुछ चंचलता है, मुझे तो कोई उससे फर्क नहीं पड़ रहा। क्यों? क्योंकि मैं उससे आइडेंटिफाई नहीं करता हूँ।
आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहा,
मगर मेरे मन में जो होता है उससे मैं उछलता रहता हूँ। जो महात्मा लोग होते हैं वो अपने मन की उसको ख़त्म कर देते हैं। सो आइडेंटिफिकेशन, अटैचमेंट, राग द्वेष, मुझे इससे लगाव है, उससे नफरत है, इससे भी ये अज्ञान का और दुख का ये, ये कारण है। और फिर वो बुद्धा भी कहते हैं तन्हा, क्लिंगिंग, मतलब हम ये जो जी, जीवन है उससे हम बहुत ही ज़्यादा
जकड़े हुए हैं।
जकड़े हुए हैं, क्लिंगिंग टू लाइफ, और हम मृत्यु से डरते हैं। तो ये छह कारण हैं जिसकी वजह से हम बंधे हुए हैं, फंसे हुए हैं। फिर इससे निकलना कैसे है?
हाँ।
तो निकलने के लिए योग सूत्र में वो अष्टांग योगा बोले। तो अष्टांग योग में आठ वो हैं। तो सबसे पहले वो बोलते हैं कि यमा मतलब नियंत्रण। तो यमा के पांच पहलू हैं। तो एक है क्या हिंसा, सत्य, अस्तेय मतलब चुराना नहीं, किसी के लोभ नहीं करना किसी के, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह मतलब कि कोई भी कुछ,
हम्म। जरूरत भर का ही जुटाना।
ये पांच वो यम है, मतलब जो हमें नहीं करना चाहिए।
हम्म।
फिर एक है नियमा जो हमें करना चाहिए, तो वो है कि शौच मतलब प्योरिटी, और संतोष मतलब हमको संतोष में रहना, मतलब ये चाहिए वो चाहिए, हाँ मुझको ये वाली गाड़ी चाहिए, मेरे पास और भी पैसा कमाना, वो संतोष जो भी है उसमें संतोष रहिए।
हाय हाय किलकिल में नहीं पड़े रहना है।
फिर तपस, तपस करना पड़ेगा। फिर स्वाध्याय, पढ़ाई करनी पड़ेगी। और अंत में बोलते हैं ईश्वर प्रणिधान, मतलब जो भी आप साधना कर रहे हैं वो आप ईश्वर को समर्पित कर दीजिए। तो योग में ईश्वर को
त्वदीय वस्तु गोविंदम तुभ्यमेव समर्पयेत।
कृष्णार्पणम कृष्णार्पणम कृष्णार्पणम, तो अर्पण कर दीजिए। तो ये योग जो है ईश्वर को मानता है। तो ये हो गया यम और नियम। तीसरा है आसन। अब आसन ना, योग आसन के बारे में लोग कह के बहुत बड़ी पॉपुलैरिटी हो गई, मगर वो आसन यहाँ पे कहते हैं कि आप ऐसे स्थिर जगह पे बैठिए जहाँ आपको धीरे-धीरे ध्यान करते हुए आपको अपने शरीर का बोध ही ना हो। You become forgetful of your body, you should be comfortable, spine should be straight. Spine should be straight, क्योंकि वो तो है एक थियोरी योग में भी है कि जो कुंडलिनी शक्ति है वो ऊपर की तरफ आती है योग पावर से, मूलाधार से लेके छः उसमें से आती है। तो उसके लिए अगर हम उसको सीधा रखें तो वो ठीक रहता है। मगर हम तीसरे चौथे में पहले नहीं घुसना चाहिए, पहले जो यम और नियम उनको भी करना चाहिए।
हम्म।
फिर बोलते हैं प्राणायाम। प्राणायाम का लिटरल है कि प्राण को कंट्रोल ऑफ प्राण, मगर उसको वैसे हम पॉपुलरली बोलते हैं कि ब्रीदिंग। तो उन्होंने उस ज़माने में उन्होंने पता किया कि अगर हम धीरे-धीरे प्राणायाम करें तो मन अपने आप शांत हो जाता है। और उन्हें उल्टा भी देखा कि जब मन शांत होता है तो जो हमारी जो सांस है वो भी एक प्राणायाम लय में चलती है।
लय में और धीमे चलते हैं।
तो प्राणायाम करना। तो अभी तक हमने यम, नियम, आसन, प्राणायाम और अभी हम प्रत्याहार में आ रहे हैं। आहार का मतलब है आहार जो हम खाते हैं, मगर शंकराचार्य इत्यादि ने आहार का मतलब कि जो पंच इंद्रियों से जो कुछ हम ग्रहण करते हैं वो ही आहार है।
आप कुछ देख रहे हैं तो वो भी आहार है, क्योंकि वो आपके चित्त में जाके दर्ज हो रहा है।
बिल्कुल, मैं उस इंटरप्रिटेशन से बिल्कुल सहमत हूँ। तो कहते हैं कि उसमें थोड़ा संयम रखिए।
ऊट पटांग चीज़ों को ना देखिए, ऊट पटांग चीज़ों को ना सुनिए, खाने में तो संयम रखना ही होता है, इत्यादि।
हम्म।
तो ये प्रत्याहार,
ये भाई साहब बिल्कुल ठीक बात है। आप वो ये सब लोग जो बोलते हैं ना मेटेलिका इटेलिका वाला जो म्यूज़िक होता है, इतनी ज़ोर ज़ोर से बजता है कि आप उसको लगा लो तो ऐसे चित्त थोड़ी देर में अशांत हो जाए।
ये एक प्रत्याहार का घंटों भर लोग सुबह से लेके शाम तक
ये तो सबसे बड़ा है खैर। और यही आप सुबह सुबह संतूर लगा लीजिए, एम एस सुब्बुलक्ष्मी की आवाज़ में कोई सुप्रभातम, तो उसका अलग असर होता है।
सुप्रभातम सुन लीजिए। बिल्कुल बिल्कुल बात सही है। तो ये इसी से जुड़ा हुआ है ये प्रत्याहार का मतलब अच्छा आहार लीजिए और गलत चीज़ को आप छोड़िए।
हम्म,
तो ये हो गए। अब अंत में जो असली चीज़ है वो तो हम पाँच में आ गए, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, स्टेप बाय स्टेप।
हम्म।
अंत में तीन है जो अंदर अंतःकरण के हैं, वो है धारणा, ध्यान, समाधि।
धारणा, ध्यान और समाधि।
तो अगर ये सब आप ठीक से कर रहे हैं, आपका जीवन अच्छी तरह से सेट हो गया, तो धारणा का मतलब है कि एकाग्रता, तो कंसंट्रेशन बढ़ती जाती है। उसको आगे बढ़ाएंगे तो उसको ध्यान में आ जाता है। ध्यान को
धारणा कंसंट्रेशन जोड़ते हैं, परसेप्शन से भी जोड़ते हैं। जब बोलते हैं ना हिंदी में कि आपके प्रति मेरी धारणा बदल गई,
हम्म, वो हिंदी में बिल्कुल सही है, बट संस्कृत में उसको कंसंट्रेशन ही माना जाता है।
ओके,
और जब कंसंट्रेशन डीपन होता है तो उसको ध्यान बोलते हैं, उसको बोलते हैं तैल धारावत, मतलब जैसे
तेल की धार गिरती है ऐसे,
तो उसमें कोई रोक नहीं होती है, पूरा एक टू एक होता है। तो कंसंट्रेशन में भी माइंड में थोड़ा सा चंचलता, ब्रेक भी हो सकता है थॉट का।
कंटिन्यूटी रहती है, विचलन नहीं होना चाहिए। हम्म,
हम एक ही चीज़ को सोचेंगे तो बीच बीच में कुछ दूसरे ख्याल भी आते हैं, मगर
हम्म। पर जो सुप्रीम स्थिति है वो तेल की धार की जैसे है।
वो ध्यान है। अब ये ध्यान तक हम पहुँचे तो पतंजलि महर्षि बोलते हैं कि हमको बहुत सावधान रहना चाहिए, क्योंकि जो बोलते हैं ना योग सिद्धि, मतलब आपको देख के आपके मन में क्या मैं समझ लूँ और कुछ सिद्धियाँ मिल जाती हैं, तो कहते हैं कि उससे आप आकर्षित ना हो, क्योंकि ये भी प्रकृति के ही हैं।
हम्म,
आपका अहंकार बढ़ेगा और आप में ये पावर आ जाती है कि लोग आपसे बहुत आकर्षित हो जाते हैं, मतलब होता है ऐसा। मगर फिर आप उसके पीछे भागेंगे, पॉपुलैरिटी के पीछे भागेंगे, या नारी या पावर या पैसा, ये सब आपको उपलब्ध हो सकता है। मगर कहते हैं कि ये जो अष्ट सिद्धि हैं, इसको आप उससे सावधान रहिए, इससे दूर रहिए।
हम्म, हम्म। तो बार बार नारी का जिक्र आता है, नारी से क्या तात्पर्य है?
इसके ऊपर नहीं, ना, नारी नारियों को बोलते हैं पुरुष, ऐसा नहीं है कि क्योंकि ये देह से संबंधित है। मतलब ये जो ये कह रहा है मैं,
विपरीत लिंग के प्रति आकर्षण।
भयंकर आकर्षण, पूरी दुनिया उसके ऊपर चल रही है।
हम्म।
तो वो ये नहीं कहते कि ये गलत है, मगर आपको वो परमार्थ ज्ञान होना है तो इसको पीछे छोड़।
हम्म। That should not be the only defining or deciding factor.
मतलब लैला मजनू अपनी तरफ ठीक है, मगर अगर अब उसी में आप रहेंगे तो आपको पर ब्रह्म का ज्ञान होना बहुत मुश्किल है। कहने का मतलब है, अगर मैं रॉ लैंग्वेज में बोलूँ तो ये है।
हम्म। जी।
तो क्योंकि नारी इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि पुरुष की तरफ से बोल रहे हैं, उनके लिए उनके लिए भी पुरुष बहुत ही आकर।
अच्छा।
हाँ। फिर ये ध्यान के बाद आता है समाधि। तो समाधि मतलब वही दिव्य ज्ञान, सुपर कॉन्शियस स्टेट। तो रामकृष्ण परमहंस के तो ओनली मॉडर्न फोटोग्राफ, उनकी समाधि की फोटोग्राफ है। तो उसमें क्या होता है,
जिसमें वो ऐसे ध्यान अवस्था में ऐसे बैठे होते हैं, आंखें हल्की सी मूंदे, आप उस तस्वीर की बात कर रहे हैं?
नहीं, एक वो ऐसे खड़े हुए हैं रामकृष्ण परमहंस के, हाँ, तो उनकी शक्ल देखिए उसमें।
अच्छा।
तो समाधि का मतलब क्या उनकी शक्ल से दिखता है। बहुत फेमस फोटोग्राफ है, मैं आपको दिखाऊंगा बाद में।
हम्म।
तो वो समाधि मतलब कि ज्ञान, एनलाइटनमेंट। तो उसमें पतंजलि जो बोलते हैं कि समाधि में दो लेवल्स हैं। मन शांत हो गया, मगर नोअर एंड नोन, जानने वाला और जो सामने जो हम जिसको जान रहे हैं उसमें एक फ़र्क है। मन शांत है और हमको दिव्य ज्योति दिख रही है, आनंद भी है, मगर एक फासला है between the knower and the known, एक फासला है।
हम्म।
तो उसको वो संप्रज्ञता समाधि बोलते हैं।
संप्रज्ञता।
हाँ, मतलब with consciousness you can say, loosely English में बोलना है।
हम्म।
तो वो बोलते हैं कि एक लोअर लेवल है, उसमें आनंद है, उसमें आ, सब कुछ है, मगर मन को बिल्कुल स्थिर करते हुए भी एक डिफरेंस है। ये मैंने देखा उसमें और मुझमें फ़र्क है। मन शांत है मगर फ़र्क दिख रहा है। जो दिव्य ज्योति भी मुझे अंदर से दिख रही है उसको मैं देख रहा हूँ, तो दिव्य ज्योति और जो मैं देख रहा हूँ, जो मैं हूँ, वो उसमें अंतर है। तो उसको लोअर लोअर लेवल समाधि बोलते हैं।
हम्म।
फिर असंप्रज्ञता बोलते हैं महर्षि महेश योगी, महेश योगी नहीं, ये पतंजलि योगी, वो कहते हैं कि वो है असप असप्रज्ञता समाधि, उसमें एक हो जाता है, यूनियन।
जो जीव और ब्रह्म है वो एक हो जाता है, उसमें कोई फ़र्क नहीं।
मतलब जब तक मुझे सिर्फ़ चिड़िया की आँख दिख रही है तब तक वो लास्ट स्टेज थी और मैं ही चिड़िया की आँख हूँ।
बस, बिल्कुल, मैं ही हूँ, अहम ब्रह्मास्मि, मैं ही ब्रह्म हूँ। तो एक कंप्लीट यूनियन हो जाता है। तो उसमें वो बोलते हैं कि निर्बीज समाधि, निर्विकल्प, निर्बीज मतलब कहते हैं जो हमारे जो संस्कार हैं, जो तन्मात्रा बता रहे थे अभी ये पतंजलि योग, जो हमारे मन में कॉन्शियस, अनकॉन्शियस, सबकॉन्शियस माइंड में पुराने जन्मों से लेके इस जन्म के जो पुराने जो भी थॉट्स, संस्कार जो उसमें दबे हुए हैं, असंप्रज्ञात समाधि में जो होता है वो जल जाता है। निर्बीज मतलब जैसे अगर एक बीज है, अगर बीज को हम आग में जला दें फिर उसको बोएँ तो नहीं आएगा, तो फिर मतलब संस्कार ख़त्म।
उससे पौधे नहीं निकलेगी।
तो हमारा मानना है जैसे रामकृष्ण परमहंस, रमन महर्षि इत्यादि, ये इस लेवल तक पहुंच गए थे। गौतम बुद्ध, भगवान श्री कृष्ण, जीसस क्राइस्ट इत्यादि वो उस लेवल पे पहुंच गए थे। इसीलिए वो महागुरु और सब सब पूरी दुनिया उनका मतलब कोटि कोटि प्रणाम करती है। तो अंत में ये इस लेवल तक ले जाते हैं पतंजलि योग सूत्र में। और ये भी कहते हैं कि इस ज्ञान को आप घर में बैठ के हीरो बन के मत करिए, आप किसी <laughs> विनम्रता के साथ किसी ज्ञानी पुरुष के पास जाके या महिला के गुरु के पास जाके सीखिए। और जो
जो जो सलाहियत स्टंट में बताई जाती है कि ये अंडर सुपरविजन और बहुत सारे सेफ्टी मेजर्स के साथ और सब चीज़ों के साथ है, वैसे ही।
बिल्कुल, तो ये योग सूत्र को आजकल भी लोग पढ़ते हैं जो सीरियस स्पिरिचुअल सीकर्स हैं। जैसे आप हरिद्वार ऋषिकेश में तमाम अखाड़े हैं जहाँ पे साधु संन्यासी तपस्या कर रहे हैं, रामकृष्ण मिशन में जाइए तो इसका अध्ययन होता है।
योग सूत्र
बिल्कुल आज का आज भी होता है, क्योंकि ये तो प्रैक्टिकल चीज़ है। अब पूर्व मीमांस जरा हटके, पूर्व का मतलब जो वेदों का जो पहले दो अंश हैं वो है संहिता और ब्राह्मण, जो कर्मकांड बोलते हैं जिसमें होम,
है। जी। ब्राह्मण एक कोटि है, एक आपको कैसे, एक सेक्शन मान लीजिए आप वेदों का, इसका मौजूदा जाति व्यवस्था से कोई संबंध नहीं है।
हाँ एक सेक्शन है, बिल्कुल बिल्कुल आपने ठीक कहा। तो ये जो संहिता और ब्राह्मणास हैं, ये जो दो अंश हैं उसको कर्मकांड बोलते हैं, जिसमें यज्ञ, होम, हवन इत्यादि जो होते हैं, मंत्र बोलना, वैदिक रिचुअल्स, बिल्कुल।
वेदी कैसी बने, मंत्रों के उच्चारण का क्रम क्या हो, स्वर क्या हो, संगीत क्या हो, और वो जो, जो भी और डिटेलिंग फिर आती जाती है।
हाँ, तो वो इसके ऊपर ही पूर्व मीमांस कहते हैं कि जो ज्ञान कांड है उससे हमको कोई मतलब नहीं है।
और वो यहीं से वो तीन चीज़ आती हैं कि अपौरुष, वो कहते हैं कि ये जो वेदों में जो मंत्र हैं, ये किसी पुरुष ने नहीं रचाया, ये आदि
अपौरुष, अनादि, अनंत।
और अनंत। तो ये कहते हैं, ये स्थापित करते हैं कि ऐसे हैं। फिर वो उनका वही है, इसी में कर्मकांड और उसमें बहुत वाद विवाद चलता था। आजकल लगभग ये पूर्व मीमांस एक तरीके से ख़त्म हो गया। वो कहते हैं कि वेदों का जो हमारा जो वैदिक धर्म है कि ये वैदिक जो कर्म है इसको करते जाइए, यही है, इससे आपको स्वर्ग मिलेगा, मोक्ष नहीं मिलेगा, स्वर्ग मिलेगा।
हम्म।
और जो उपनिषदों में लिखा है वो तो केवल एक स्टेटमेंट ऑफ फैक्ट है, उसमें मुझे करना क्या है वो नहीं बताते। तो हम कहते हैं कि वेदों का जो असली जो तत्व है वो कर्मकांड में ही है, वो कर्मकांड को ही मानते हैं
पूर्व मीमांसा वाले।
पूर्व मीमांसा वाले। और फिर वो ये भी कहते हैं, जो पहले भी चर्चा हुई थी, कि वैदिक कर्म करने से हमको फल मिलता है। वेद जो हैं ईश्वर ने नहीं बनाया। ईश्वर ने क्यों नहीं बनाया? क्योंकि अगर वेद अनादि हैं तो एक टाइम में बैठ के अगर ईश्वर ने बनाए तो अनादि कैसे हो सकते हैं?
हाँ ना मतलब आप अगर ये कह रहे हैं कि वो बिल्कुल सृष्टि के पहले से हैं और फिर आप कह रहे हो सृष्टि ईश्वर ने रची तो वो सृष्टि के पहले से कैसे हैं?
तो वो कहते हैं कि जैसे जीव का प्राण और जो सांस है जैसे जुड़ा हुआ है, वैसे वेद और ईश्वर जुड़े हुए हैं, वैसे एक ही साथ में आए, तो पैरेलल।
एक ही साथ अस्तित्व में आए।
तो फिर वो कहते हैं कि मग
तो ये तो इसको अगर बहुत लूजली ट्रांसलेट करें, बहुत सरलीकृत करें कि कॉन्शियसनेस ही वो ईश्वर होना है। मतलब
ये कॉन्शियसनेस की बात ही नहीं करते हैं, वैदिक कर्म की ही बात करते हैं। दैट इज़ द प्रॉब्लम. वो कहते हैं कि हमारा धर्म क्या है कि वैदिक कर्म करें, पद्धति में रहें, इससे हमको स्वर्ग प्राप्त होगा, मोक्ष नहीं प्राप्त होगा।
और उपनिषदों में जो इतनी सारी बातें हैं, सब हैं, उनको कुछ नहीं।
उसको वो कहते हैं कि नहीं, वो तो कहते हैं कि वो तो केवल एक फैक्ट है, मगर हमको करना क्या चाहिए उसमें नहीं लिखा है तो इसका क्या फ़ायदा है। तो वो उपनिषदों को नहीं मानते हैं पूर्व मीमांस वाले। और फिर वो कहते हैं कि एक अलग ईश्वर की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वेद तो शाश्वत हैं, वेद कर्म करने से आपको फल मिलता है। तो फलदाता रूप में जो ईश्वर है, जो हमको अच्छे कर्म के अच्छे फल देता है, बुरे कर्म के बुरे फल हम देता है, जो फलदाता बोलते हैं, ईश्वर का एक रूप है, तो फलदाता की ज़रूरत ही नहीं है, क्योंकि वेद कर्म से ही हमको फल मिलते हैं। तो वो ईश्वर को शुरू में वो नकारते थे, जो सबसे पहले था।
हम्म।
बाद में जो भाष्य और टिप्पणी है वो फिर धीरे धीरे ईश्वर को मानने लगे।
उत्तर मीमांसा में जब आए,
नहीं नहीं, उत्तर मीमांसा तो अलग ही है, वो तो ज्ञान कांड में चला जाता, मगर इनकी जो भाषाएं बाद में आई उसी
फिर वो बिल्कुल अलग है। पूर्व मीमांसा के जो परवर्ती भाष्य थे।
हम्म तो उन्होंने कहा कि चलो ईश्वर है।
हाँ। ठीक है, मान लेते हैं ईश्वर है।
फिर वो ये भी मान लेते हैं कि हमको मोक्ष भी मिल सकता है, मगर मोक्ष मिलने के लिए पहले हमको करना होगा।
वैदिक कर्म करना होगा।
हाँ। तो ये सबसे बड़ा हाँ काफ़ी रिचुअलिस्टिक है।
काफ़ी रिचुअलिस्टिक
और मतलब एक डाइग्रेशन के रूप में मैं कहूँ कि जब गौतम बुद्ध थे तो उन्होंने देखा कि भगवान श्री कृष्ण आके चले गए थे, उसके बाद गौतम बुद्ध आए, उन्होंने देखा कि ये जो वैदिक कर्म है ज़रूरत से ज़्यादा बढ़ गए हैं।
उसके इसेंस को नहीं समझ रहे हैं लोग।
हम्म, बस कर्मों में और हवन में ही लगे हुए किए जा रहे हैं।
किए जाओ किए जाओ। स्तुति कर रहे हैं, स्तुति के पीछे जो भाव है, वो नहीं है।
मुझे लगता है कि शायद इसीलिए गौतम बुद्ध ने इसको नकारा, क्योंकि ओवर एम्फेसिस ये, ये जो रिचुअल्स हैं इसीलिए उन्होंने नकारा।
हम्म।
फिर अंत में आता है वेदांत सूत्र, उत्तर मीमांसा। तो इसमें सबसे पहली बात क्या है कि वो कहते हैं कि हम उपनिषदों को मानते हैं, ज्ञान कांड को ही मानते हैं, और उसके आधार पर उन्होंने ब्रह्मसूत्र लिखे। तो ब्रह्मसूत्र जो है वो काफ़ी,
जो कि आपने अलग से एक पूरा चैप्टर उसको डेडिकेट किया है।
हाँ, जब मैंने, मुझे याद है कई साल पहले मैं किसी आश्रम में हरिद्वार में नहीं ऋषिकेश में था, तो बलग बगल में कोई दूसरा आश्रम था, वहाँ पे वो ब्रह्मसूत्र की वो हो रहे थे क्लासेस, तो मैंने परमिशन ले ली क्योंकि वो साधु महात्मा ब्रह्मचारियों के लिए होता है, तो ये चलो यार तुम भी बैठ जाओ, तो मैं जाके वहाँ बैठा। तो वो बहुत ही गहरा और बहुत अध्ययन करना पड़ता है इसका। ब्रह्मसूत्र वैसे तो मैंने एक चैप्टर में लिख दिया है, मगर वो इतना आसान नहीं है। तो अगर उसकी चर्चा करनी है तो मैं करने को तैयार हूँ, मगर इसमें वो दो मिनट में नहीं हो पाएगा।
प्लीज़ बाय ऑल मीन्स आप दस मिनट में बताइए इंट्रोडक्शन।
तो ब्रह्मसूत्र जो है सबसे पहले कहाँ से आया? तो ब्रह्मसूत्र को मानते हैं कि बादरायण वो उनके लेखक हैं, और कुछ लोग उसको वेद व्यास मानते हैं, मगर पक्का नहीं। तो शंकराचार्य हैं वो ब्रह्मसूत्र के ऑथर को बादरायण ही मानते हैं। तो वो इसमें है क्या? वो कहते हैं कि जो उपनिषद है इसमें क्या है, पहली बात ये, हमको मोक्ष प्राप्त करना है तो क्या करना पड़ेगा, मोक्ष प्राप्त करते वक्त हमारी जो गतिविधि होगी वो कैसी होगी, इन चीज़ों के ऊपर उन्होंने थोड़ी हम हमको बताया। तो ब्रह्मसूत्र का एक बहुत ही ऊंचा स्थान है। जैसे मैंने बोला प्रस्थान त्रय में उपनिषद, ब्रह्मसूत्र, भगवद गीता,
भगवत गीता ब्रह्म ब्रह्मसूत्र और उपनिषद।
हाँ, तो उसका ये स्थान है। और तमाम जो सिद्धांत बाद में बने, द्वैत, अद्वैत, विशिष्ट अद्वैत इत्यादि, वो सब ब्रह्मसूत्र को भी मानते हुए अपना सिद्धांत को स्थापित करते हैं।
हम्म। चाहे शंकर हो चाहे मध्वाचार्य हो सबके लिए ब्रह्मसूत्र हैं।
हाँ, ब्रह्मसूत्र को मानते हैं, चाहे रामानुजाचार्य हों। तो उसमें उसमें जो पहला जो चैप्टर है उसको वो बोलते हैं कि समन्वय।
वो सबसे पहले चैप्टर में ये कहना चाहते हैं कि सारे उपनिषदों में एक ही बात कही जा रही है। वो कहते हैं तत् तु समन्वयात, मगर उसमें भी एक समन्वय है, उसको वो स्थापित करना चाहते हैं।
आपने इसको अलग से हाईलाइट भी किया है किताब में।
तो ये समन्वय क्या है? अब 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 उपनिषद पढ़ेंगे, अभी मैं कहता अन्नंच ब्रह्मा प्राणंच ब्रह्मा, तो अन्न भी ब्रह्म है, प्राण भी ब्रह्म है, ये भी ब्रह्म है, वो ब्रह्म है। तो वो ब्रह्मसूत्र में ये कहते हैं कि ये सबका जिक्र जो है, ये प्राण जो है, ये ब्रह्म से ही निकला है, परब्रह्म से ही निकला है। Everything is coming from Brahman. तो ये सारे उपनिषदों में जो कुछ ज्ञान है वो ब्रह्म के तरफ ही आ, आ, मतलब क्या बोलते हैं, it points to Brahman only. तो ये सबसे पहले चैप्टर में ये प्रूव करते हैं। फिर दूसरे चैप्टर में वो कहते हैं कि वो अविरोध, मतलब कि इसका जो विरोध करते हैं, जो जैसे चारवाक हैं, वो कहते हैं कि ईश्वर ही नहीं है, तत्व ही नहीं है, ब्रह्म ही नहीं है, सब कुछ भौतिक है। तो इसका वो आर्गुमेंट से प्रूव करते हैं कि ये गलत है। फिर ये पूर्व मीमांस का भी वो कहते हैं कि ये वैदिक कर्म से हमको मोक्ष नहीं मिलेगा, ये कैसे कह सकते हैं। तो और उस टाइम में जैनिज़्म और बुद्धिज़्म नहीं था, मगर उनका जो पूर्व जो सोच था, जैसे कि ईश्वर नहीं है, उसको नकारते हैं ब्रह्मसूत्र में। कहते ईश्वर है, आप कैसे कह सकते हैं कि ईश्वर नहीं है? तो उसका भी वो प्रमाण देते हैं कि ऐसे कैसे कह सकते हैं। तो उसका जैसे एक मैं उदाहरण देता हूँ, बुद्ध धर्म में कहते हैं कि क्षणिकम क्षणिकम दुखम दुखम, मतलब इस दुनिया में कुछ परमानेंट नहीं है, सब कुछ क्षणिक क्षणिक में बदलता रहता है। तो कहते हैं कि अगर ऐसा है तो ये जो प्रपंच है इसमें एक ऑर्डर है, ये कहाँ से आया? हमारे मन में हमको यादें रहती है, मेमोरी। अगर सब कुछ बदलता रहता है तो ये कहाँ से आया? कल जो हुआ आपको याद है, एक साल पहले हुआ आपको याद है। तो ये मेमोरी जो है वो मोर, ये कैसे कह सकते हैं कि हर एक उसमें बदलता रहता है, तो कुछ है वो, मतलब उस टाइप का आर्गुमेंट यूज़ करते हैं बुद्धिज़्म और जैनिज़्म को थोड़ा नकारने के लिए। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि बुद्धिज़्म जैनिज़्म गलत है या ये सही है, मैं ये कह रहा हूँ कि ब्रह्मसूत्र में क्या लिखा है।
हाँ, आप ब्रह्मसूत्र की थ्योरी बता रहे हैं, प्रोफेसर शास्त्री की थ्योरी नहीं है।
हाँ बस बस हाँ नहीं, व्यक्तिगत रूप से मैं ब्रह्मसूत्र को मानता हूँ, but this is not,
But that has nothing to do with this book.
there is nothing to do with this book. तो फिर ये हुआ। फिर तीसरे चैप्टर में वो क्या कहते हैं कि भाई अब यहाँ से वहाँ तक मैं कैसे पहुँचूँ, ठीक है ना? तो यहाँ से वहाँ तक पहुँचने में थोड़ा सा एसोट्रिक है कि वो कहते हैं कि सबसे पहले वो कहते हैं कि मोक्ष माने क्या?
हम्म।
तो एक तरीके से हम बोले मोक्ष जो है इसका मतलब है कि हमको पुनर्जन्म नहीं होता है और आनंद ही आनंद है, ज्ञान है इत्यादि। फिर वो कहते हैं कि एक सगुण मार्ग है, एक निर्गुण मार्ग है। तो इसकी भी चर्चा होती है कि जो ब्रह्मन है, जो परब्रह्म है, वो सगुण है कि निर्गुण है, इसकी तो सदियों से चर्चा चल रही है। तो आपने भी शायद, आप हंस रहे हैं तो आपको भी इसके बारे में ज्ञान हो।
जी।
तो निर्गुण जो अद्वैत इसका जो इंटरप्रिटेशन है वो निर्गुण मानते हैं। तो कहते, जो ब्रह्मसूत्र कहता है कि अगर आप निर्गुण उपासक हैं, मतलब ब्रह्म में कोई गुण नहीं है, कोई आकार नहीं है, नेमलेस, फॉर्मलेस, एट्रीब्यूटलेस ब्रह्मन, निर्गुण ब्रह्मन, तो उस मार्ग से आप जाएंगे तो मृत्यु के समय में पहले जो हमारे जो विचार हैं वो प्राण में चली जाती हैं, और जब प्राण छूट जाते हैं, सबका ये होता है, all the thoughts get merged in the mind and the mind gets merged in the prana. तो प्राण जब छूटते हैं तो वो प्राण निकल के वो सब चीज़ों को अपने पास रख के फिर से पुनर्जन्म लेता है, वो सबका होता है। मगर जो मोक्ष में होता है, जो सगुण, जो निर्गुण मोक्ष है, वो जो प्राण है वो ब्रह्म ब्रह्म में लीन हो जाता है, उसी में समर्पित हो जाता है, तो उसका फिर पुनर्जन्म नहीं होता। जो सगुण ब्रह्म के जो उपासक हैं कि भाई ईश्वर है, ईश्वर में इतने सारे गुण हैं,
ईश्वर ऐसा दिखता है, ईश्वर ये करता है,
हाँ ईश्वर आनंददायक है, ईश्वर ये है वो है, तो वो ब्रह्मलोक में चले जाते हैं। तो ब्रह्मलोक में कई सदियों तक आनंद प्राप्त करते हैं और उसके बाद वहीं से उनका मुक्ति हो जाता है, फिर से पुनर्जन्म नहीं होता। वो सगुण लोक, सगुण ब्राह्मण के जो उपासक होते हैं वो ब्रह्मलोक के द्वारा उनको असली मोक्ष मिलता है। ये ब्रह्मसूत्र में लिखा है। तो चंद्रलोक, यमलोक, ये सब लिखा हुआ है इसमें। फिर चौथे जो चैप्टर में है वो फिर ये बोलते हैं कि अंत में कि जिस भी मार्ग से आप जाएं, आपका फिर से अगर आपको ब्रह्म ज्ञान हो तो आपका फिर से पुनर्जन्म नहीं होगा। तो शुरू का और अंत का जो इसका सारांश निकाले फ्रॉम बिगिनिंग टू एंड, जिसका पहला और लास्ट में है तो अतथो ब्रह्म जिज्ञासा, मतलब
जहां से वो शुरू होता है ब्रह्मसूत्र।
चलो मुझे ब्रह्म के बारे में जानने की इच्छा है, जिज्ञासा है, फिर वो कहते हैं जन्म जन्माधस्य यतः, जहाँ से सब कुछ उत्पन्न हुआ उस ब्रह्म के जिज्ञासा मुझे है, जानने की जिज्ञासा, वहाँ से शुरू करते हैं। और अंत में ये कहते हैं कि अगर ये ज्ञान प्राप्त हुआ तो अनावृत्ति शब्दात अनावृत्ति शब्दात दो बात, मतलब फिर से आपका जन्म नहीं होगा, फिर से आपका शब्दात मतलब शब्दात मतलब वेद, जैसे वेद ने कहा, शब्द का यहाँ पे मतलब है वेद, जैसे उपनिषद ने कहा, जैसे श्रुति ने कहा, तो उसके आधार पर हम कह रहे हैं कि आपका फिर से जन्म नहीं होगा।
लिबरेशन।
तो उसका शुरू से लेके हम पहले ब्रह्म क्या है उसकी जिज्ञासा में उसकी ज्ञान प्राप्त करना चाहते हैं, उसकी पूरी चर्चा होती है। अंत में कहते हैं कि जैसे उपनिषदों ने कहा, जब आपको वो ज्ञान प्राप्त होता है आपको पुनर्जन्म नहीं होता, आपको मोक्ष मिल जाता है। That is the whole of the Brahma Sutra. मतलब मैं पूरा ठीक नहीं बता पाया क्योंकि इसमें कई वहाँ पे जो क्लासेस मैंने देखे हैं, हर रोज़ दो तीन घंटे के क्लासेस हफ्तों भर चलती हैं।
इंटरेस्टिंग। नहीं नहीं, ये अगर आप ये अपेक्षा कर रहे हैं कि एक पाँच आठ मिनट में ब्रह्मसूत्र, तो ये सिर्फ़ आपके भीतर जिज्ञासा जगाने मात्र का जतन है कि आप अपने तई और भी इनको।
हाँ हाँ, आगे जिनको ज़्यादा जिज्ञासा है उनको आगे जाके पढ़ना पड़ेगा।
अगला अध्याय भगवत गीता।
भगवत गीता, तो भगवत गीता के ऊपर इतने सारे किताबें और इतने सारे कमेंट्रीज लिखे गए हैं, तो हम तो उसके बारे में कुछ भी नहीं कह सकते। मगर तीन चार चीज़ें मैं हाईलाइट करूंगा यहाँ पे, क्योंकि पहले आए वेद उपनिषद, उसके बाद आए ब्रह्मसूत्र और फिर आए भगवत गीता। तो ब्रेकिंग ग्राउंड, आप लोग ब्रेकिंग न्यूज़, तो सबसे पहले नई चीज़ भगवत गीता में क्या है?
हम्म।
तीन चार चीज़ें हैं। सबसे पहली बार हम देखते हैं कि भगवान श्री कृष्ण सामने आके बोलते हैं कि मैं भगवान हूँ, मेरी पूजा करो, पर सर्वधर्मान परित्यज्य मामेक शरणम।
माम एकम शरणम व्रज।
तुम सब
अहम त्वाम सर्व पापेभ्यो मोक्षयिष्यामि मा शुचः।
हाँ सोचा बिल्कुल। तो वो कहते हैं कि मेरी पूजा करो, मैं आपको मोक्ष दूंगा। जीसस क्राइस्ट भी ऐसे बोलते हैं, I am the way the truth and the life, Jesus I will redeem.
Redeemer.
वो तो पहली बार हम ये देखते हैं कि एक पर्सनल गॉड जिसका रूप है, जो साकार है, जिसका शरीर है, वो आके कहता है कि मेरी पूजा करो और आपको मोक्ष मिलेगा। उपनिषदों में नहीं है ये।
हम्म।
दूसरी बात क्या है, कर्मयोग। कर्मयोग है थोड़ा बहुत ईशावास्य उपनिषद और इत्यादि में, बट कर्मयोग का पूरा वर्णन है, तो बहुत फेमस है,
हम्म।
कर्मण्येवाधिकारस्ते इत्यादि कि कर्म करने का। तो उन्होंने एक पूरी फिलॉसफी डेवलप की है कि कर्मयोग के द्वारा भी आप मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। तो ये पर्सनल गॉड मतलब जो परब्रह्म है वो निराकार है, साकार नहीं है, उसका कोई गुण नहीं है, उसके हम क्या उपासना करेंगे? सब लोग वो नहीं कर सकते। बट भगवान कहते हैं कि हूँ मैं आपके सामने, मेरी उपासना करो, मैं आपको मोक्ष दूंगा। Worship of personal God is first time in Indian philosophy Bhagavad Gita में। और दूसरी बात है कर्मयोग, जो पूरी फिलोसफी में डेवलप किया है। और तीसरा क्या है कि उन्होंने समन्वय, मतलब चारों साधनाओं को मिलाया है। तो चार हैं, भक्ति योग, कर्मयोग, ज्ञान योग और ध्यान योग, जो राजयोग बोलते हैं।
हम्म।
ज्ञान और ध्यान, जो मैं दलाई लामा की बात कर रहा था, ये सब भगवत गीता में चारों के चारों योगों का पूरा वर्णन दिया हुआ है। तो भक्ति योग के बारे में मैं क्या कहूँ, भक्ति तो कई लोगों में है, मुझ में भी भक्ति है, ऐसा नहीं है कि हम पूरा पूरा ज्ञानी है। तो जो साकार लोग हैं, जैसे आप गौतम बुद्ध, गौतम बुद्ध को भी मैं भगवान ही मानता हूँ, मैं तो अपनी तरफ से मानता हूँ, तो उनके तरफ हमको एक, एक भक्ति के रूप में हमको लगता है कि भाई कुछ महान आदमी है, तो वो एक नॉर्मल चीज़ था, उसका वो इस्तेमाल कर रहे हैं, एक तरीके से बोल रहे हैं कि भाई उस भक्ति के द्वारा भी आपको ज्ञान प्राप्त हो सकता है। मगर जो मुझे समझ में आया, वो जो बोलते हैं कि भक्ति क्या है, अंत में सारे ग्रंथों में क्या लिखा है, जो हमारा जो अहंकार है
हम्म।
वो अहंकार ही एक दीवार बन के हमको ज्ञान से दूर कर रहा है। ये सब किसी भी धर्म में चले जाइए, किसी भी शास्त्र में चले जाइए, अहंकार को तो हटाना ही होगा, ये तो मानते हैं। गौतम बुद्ध जो ईश्वर को नहीं मानते हैं, वो भी कहते हैं कि अहंकार को हटाइए। तो ये भक्ति मार्ग में जिनमें भक्ति है वो ऑटोमेटिकली अपने अहंकार को नतमस्तक, तो अहंकार को कंट्रोल में रखने के लिए भक्ति मार्ग बहुत ही पावरफुल है, मगर सही चीज़ पे भक्ति होनी चाहिए। <laughs> मतलब जो असली में जो ईश्वर है।
हम्म।
फिर कर्मयोग के बारे में जो कई टिप्पणियां दी गई हैं, अब सब लोग ध्यान में नहीं बैठ सकते, सब लोग त्याग करके ज्ञान मार्ग में नहीं जा, सब लोग संन्यास नहीं लेने वाले हैं, कई लोगों में भक्ति नहीं भी होती है, तो करेंगे क्या? तो भगवान श्री कृष्ण ने कर्म करो।
हम्म।
अब कर्म में क्या है, मैं अच्छा काम करूंगा, मैंने आज रसगुल्ला खाया, मुझे अच्छा लगा, तो कल फिर से लगेगा कि रसगुल्ला खाऊं, तो ये चलता रहेगा चलता रहेगा। तो इस कर्म से हम कैसे मुक्ति प्राप्त करेंगे? तो वो कह रहे हैं कि डिटैच्ड।
निष्काम कर्म करो। फिर वो भी कहता है कि कर्म से दूर मत रहो। ये क्यों कहता है कि आप कहते हैं कि एक क्षण भी आप बिना कर्म रहे नहीं कर सकते।
जी।
आप चुप बैठिए, मन में चंचलता हो रही है, सांस हो रहा है, अंदर से डाइजेशन हो रहा है, कुछ ना कुछ तो चल ही रहा है, तो कर्म तो चल ही रहे हैं, इसको आप एक क्षण के लिए भी नहीं रोक सकते।
हम्म।
और आपके अंदर जो दबे हुए संस्कार हैं, जन्म जन्मांतरों के जो संस्कार हैं और इस जन्म के, वो उभर के निकलेंगे।
बिल्कुल।
तो कह रहे हैं कि वो तो निकलेंगे ही निकलेंगे, तो कर्म तो आपको करना ही पड़ेगा। मगर इससे मुक्त कैसे होंगे? आप अगर निष्काम कर्म करेंगे तो जो भी आप कर्म कर रहे हैं उनके संस्कार आपके दिमाग में नहीं जाते हैं। जैसे आप
जो बाद में कबीर करते हैं, जैसी की तैसी धर दीनी चदरिया, क्लीन स्लेट।
क्लीन स्लेट, तो उन वो संस्कार जो है आपके दिमाग में फिर से नहीं आते हैं। आप निष्काम कर्म करेंगे, अच्छा हुआ बुरा हुआ हो गया, ख़त्म, वहीं के बाद ख़त्म हो गई। It does not create fresh impressions on the mind. That is a great secret. तो धीरे धीरे जो दबे हुए संस्कार हैं, मैं जैसे कहता हूँ कि यहाँ पे पंखा चल रहा है, बिजली है, वो काम है, तो बिजली के आधार पर चल रही है। अब निष्काम कर्म का मतलब है कि स्विच ऑफ कर दो, तो स्विच ऑफ करते ही पंखा बंद नहीं होता है, मगर धीरे धीरे बंद हो जाता है। तो जब निष्काम करते हैं, कर्म करते हैं, तो वो पंखा धीरे धीरे बंद हो जाता है, आप मुक्त हो जाते हैं।
तो अधीर नहीं होना है कि मैंने स्विच बंद कर दिया, बंद क्यों नहीं हुआ, इसका मतलब थ्योरी गड़बड़ है, ऐसे नहीं करना है।
इसीलिए वो कहता है श्रद्धावान लभते ज्ञानम, कि मेरी बात पे श्रद्धा रखो। तो ये एक महान जो सीक्रेट है, भगवान श्री कृष्ण ने कर्मयोग में बोला। और फिर ध्यान योग वगैरह इत्यादि तो है ही है।
और जो सबसे ज़रूरी चीज़, अभ्यास है तो कौन्तेय।
बिल्कुल लगे रहो मुन्ना भाई। तो ये साइंस में भी बोलते हैं टेन थाउजेंड आवर्स। आपको सितार बजाना है, संगीत गाना है, आपको क्रिकेट में माहिर बनना है, तो वो कहते हैं कि हमको दस हजार घंटे, मतलब ऐसी,
हाँ हाँ, ये काफ़ी फेमस थ्योरी है, दस हज़ार घंटे वाली।
हम्म, तो ये वही कह रहे हैं भगवान श्री, हाँ न, हाँ मसल मेरे मेरे आ जाए।
मसल मेमोरी में आ जाए।
भगवान श्री कृष्ण भी यही बोल रहे
पुराणों के बारे में बहुत बात होती है और सबसे ज़्यादा पौराणिक कहानियों का ही प्रचलन है। ज़्यादातर हिंदू हिंदू धर्म का जो स्वरूप जानते, समझते और मानते हैं, उसमें ये जो हमने दर्शनों की बात की, बहुत कम लोग भिज्ञ हैं उसके बारे में। वेदों के बारे में बात करिए तो उनको कुछ एक उसके कपलेट्स, कुछ श्लोक याद होंगे, सूक्त याद होंगे, पर विस्तार से नहीं। उपनिषद, उपनिषद, अरण्यक, ब्राह्मण, उन सब के बारे में यही है, ब्रह्म सूत्र के बारे में भी यही है। लेकिन आप पौराणिक कहानियों पर बात करिए तो वो सबको पता है खूब, है? किसी किसी को गरुड़ पुराण की कहानी पता होगी, किसी को ब्रह्म वैवर्त की पता होगी, किसी को मार्कंडेय की पता होगी, किसी को स्कंद की पता होगी, कोई कूर्म सुनेगा, कोई वाराह सुनेगा, कोई अग्नि सुनेगा।
सबसे फ़ेमस तो भागवत पुराण है।
और भागवत पुराण का तो सबसे ज़्यादा वाचन और पाठ होता है।
है है ही है। तो ये पुराण जो है कब निकले कह नहीं सकते, मगर मानना ये है कि वेदों के बाद, वेद और upanishads के बाद ये पुराण आए थे।
और मेडिवल एज तक इनमें जोड़ घटाव होता रहा।
हम्म। तो इसमें जैसे भगवान श्री कृष्ण साकार रूप हैं, वैसे पुराणों में वो परब्रह्म को साकार रूप दिया है। शिव, ब्रह्मा, विष्णु,
विष्णु, नारद, बहुत सारे जो उसके प्रकार हैं,
अनेक, लक्ष्मी, पार्वती, सरस्वती, ऐसे इत्यादि देवी देवियों के बहुत सारे देवी देवियों का है।
वो अठारह पुराणों में आ जाते हैं।
अब इसकी मैं क्या टिप्पणी दूँगा? तो मुझे क्या लगता है कि जो आम आम जनता ऐसे नहीं कहना चाहिए, मगर जो जो ज़्यादातर जो लोग हैं उनको जैसे आपने कहा ये ज्ञान मार्ग जो है उनको बैठता नहीं है।
जटिल थ्योरी बहुत है, एग्ज़ाम्पल देके समझाइए।
हाँ हाँ। और सब लोग त्याग तो नहीं करने वाले, संन्यास तो नहीं लेने वाले, ऋषि मुनि तो नहीं बनने वाले। तो ये पुराण कहते हैं कि भाई ये साकार रूप है ईश्वर का अलग अलग रूप है, जो आपको पसंद है उसकी पूजा करिए और आनंद में रहिए। तो उन्होंने बहुत
आपको ऐसे समभाव सखा भाव समझ नहीं आ रहा है तो आप कृष्ण और सुदामा की कहानी सुन के समझ लीजिए, शायद वो भाव जागृत हो जाए।
बिल्कुल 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 बहुत अच्छी बात कही आपने कि मैत्रत्व का क्या भाव है, तो ये वाली कहानी पढ़ लीजिए। इस टाइप की जो चीज़ें हैं और वो बच्चों से लेके बड़ों तक वो लोगों को बहुत आकर्षित भी करते हैं। तो पुराणों में जो है पांच चीज़ें हैं। एक की वो इंग्लिश में कॉस्मोलॉजी बोलते हैं कि ये विश्व का जागृत कहाँ से हुआ,
हम्म।
where did it come from. फिर है कॉस्मोलॉजी, मतलब कि ये ये दुनिया क्या है, कैसे है। जैसे एक उदाहरण है, उस जमाने में पुराणों में लिखा है, जैसे सूरज है और आठ हमारे वो हैं, क्या बोलते हैं, प्लैनेट्स। तो ऐसा नहीं है कि एक प्लेनेट ऐसा जा रहा है और दूसरा ऐसा जा रहा है। वो पुराणों में लिखा है कि they are all on the same plane. तो सूरज के सभी एक ही प्लेन में है और मॉडर्न साइंस में भी ये लिखा है। तो ये कॉस्मोलॉजी में आता
कक्षाएँ अलग अलग हैं लेकिन वो डायमेंशन सेम है।
है, एक ही प्लेन में है, एक ही उसमें है।
हम्म।
ऐसा नहीं है कि ये सूरज है और धरती ऐसे जा रही है और इस दूसरे, ऐसा नहीं है, सभी एक प्लेन में है।
जुपिटर ऐसे जा रहा है। हाँ।
तो ये सब पुराणों में ये सब लिखा है, कॉस्मोलॉजी में आता है कि ये प्रपंच कैसे चल रहा है। फिर ये ईश्वर के बारे में है कहानियाँ, ईश्वर और भगवान के बारे में कहानियाँ हैं।
हम्म।
फिर वो ये कहते हैं कि राजा राजाओं के बारे में कहानियाँ हैं और धर्म क्षेत्र जो हैं तो उसमें काशी इत्यादि, बनारस, श्रीशैलम, ऐसे कई चीज़ों की वो ज़िक्र होता है कि ये सब पुण्य क्षेत्र हैं।
हम्म।
तो इसमें इतने सारे पुराण हैं तो कहाँ से शुरू करें मुझे नहीं मालूम। तो एक छोटी सी दो मिनट में जैसे भागवत पुराण जो है भगवान श्री कृष्ण के बारे में है। तो तमाम जो कहानियाँ हैं जो सब हमारे हिंदू देश में सब लोग जानते हैं, जैसे जब वो बच्चे थे तो उसकी माँ ने उसका मुंह खोला तो पूरा विश्व उसमें दिखा,
हम्म। हम्म, माटी खा रही है फिर भीतर ब्रह्मांड नजर आया।
पूरा ब्रह्मांड नजर आया, तो वो भी उसमें है। फिर जो
और अब देखिए इसको कोई अध्ययन करे, जो हम अभी थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे कि सिर्फ भूमि वो तत्व है जिसमें पांचों इंद्रियां जागृत होती है और मुंह में माटी है, तो वो व्याख्या आप कहीं भी ले जा सकते हैं, किसी भी दिशा में ले जा सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल, तो अवतार पुरुष माने जाते हैं, तो फिर लोग कहते हैं कि वो तो कुछ भी कर सकते हैं। फिर जैसे पोतना है तो वो कंस ने भेजा कि भाई इसको दूध पिला और दूध में जहर है तो मर जाए, मर जाएगा, तो मगर उसने ऐसा दूध पिया कि वो मर गई और उसको मोक्ष भी प्राप्त हुआ। फिर कलिया मर्दन हुआ जो सांप था, तो वो मेरे को बहुत अच्छा लगता है वो वाली कहानी, क्योंकि वो बालक भगवान श्री कृष्ण कलिया का वध करता है जो सांप होता है, तो मरते मरते वो उसके पूरा विष निकलता है और मरते मरते कलिया बोलता है कि हे प्रभु, तूने मुझे विष दिया तो मैंने विष से ही तेरी पूजा की।
जी जी।
What lovely story it is, I tell you, बहुत ही ज़बरदस्त है। जो मैं
तेरा तुझको अर्पण क्या लागे मेरा,
तूने मुझे विष दिया तो मैंने विष से ही तेरी पूजा की। वो कहते कहते वो मर जाता है, कहते हैं कि उसको भी मोक्ष प्राप्त हुआ कलिया को। फिर गोवर्धन की है इत्यादि बहुत सारी कहानियां हैं, ये सब भगवत पुराण में है। तो भागवत पुराण का एक बहुत ही जो शुरू में है वो बहुत ज़बरदस्त एक कहानी है। तो भागवत पुराण कहते हैं कि अगर आप ठीक से समझें और उसको पढ़ें तो मोक्षदायक है, जीवन का लक्ष्य प्राप्त हो जाएगा।
हम्म।
मगर आप शुरू में देखिए क्या होता है। तो जो परीक्षित था, परीक्षित जो था वो उनका पोता होता है ना अर्जुन का, अभिमन्यु का बेटा या अभिमन्यु का पोता मुझे याद नहीं आ रहा है, तो प-, अभिमन्यु का बेटा।
अभिमन्यु का बेटा, फिर जन्मेजय उनका बेटा।
हम्म, तो परीक्षित को एक शाप मिलता है कि आप दस दिन में मर जाएंगे।
हम्म।
तो किसी सांप वाप ने काटा था तो दस दिन में मरने वाला है। तब आके उनको भागवत पुराण सुनाया जाता है।
तो आपका स्टेट
सर्पदंश से मृत्यु होगी ये कहा जाता है। इसीलिए फिर जब वो भागवत सुनते हैं उन सबके बाद भी होता है तो फिर जन्मेजय नाग यज्ञ करते हैं।
नहीं, कहने का मतलब ये है कि अगर आपको ये बोध है कि मैं मरने वाला हूँ
मृत्यु बोध।
और सभी को मृत्यु बोध है, आप भी मरने वाले हैं, मैं भी मरने वाला, ऐसा कोई नहीं है। मगर उस बोध से अगर हम ये शास्त्रों को सुने और पढ़ें तो पूरी एकाग्रता सब कुछ हम अंदर ले लेते हैं, तभी ज्ञान प्राप्त होता है।
हम्म।
उस माइंड सेट से हमको सुनना चाहिए, क्योंकि जब मृत्यु बोध होता है तो ऑटोमेटिक त्याग हो जाता है, यार अब छोड़ो, अब तो मरने वाले हैं, अब क्या करें।
सब ठाट धरा रह जाएगा जब छोड़ चलेगा बंजारा।
हाँ, अब वो बोल रहा है, ये महात्मा कुछ बोल रहा है, सुन लेते हैं इसकी बात।
हम्म।
तो ये भागवत पुराण है, तो इत्यादि बहुत सारे पुराण हैं। समुद्र मंथन की कहानी है, तो बहुत ही ज़बरदस्त कहानी है। समुद्र मंथन में जो देव हैं इंद्रलोक में, वो असुरों के साथ, देव और असुरों का चलता रहता है, तो वो हार गए, तो वो महाविष्णु के पास गए कि हमको बचाओ। तो कहता है कि तुमको बचने के लिए आपको अमृत की ज़रूरत है। तो अमृत कहाँ से निकलेगा? कहते हैं समुद्र मंथन से निकलेगा। तो समुद्र मंथन कैसे होगा? तो वो मंथरा एक पहाड़ है, उसको समुद्र में डाला, फिर उसको क्षीर सागर को उनको वो करना था।
नाग लिपटा वो पूंछ की तरफ़ चले गए वो सर की तरफ़ चले गए।
जैसे हम मक्खन आजकल भी निकालते कई जगहों पे मट्ठा से वो हम्म, तो वो जो वासुकी है, जो सांप था शिव जी के उसमें, उसको निकाला, वो बहुत लंबा था।
जी। बिलो के।
तो एक तरफ समुद्र के उसका जो सर है वो असुरों को दिया और दूसरी तरफ देवों को दिया, और उसको फिर घुमाने लगे।
पूंछ।
जब घुमाने लगे तो पूरी पृथ्वी जो है वो नीचे डूबने लगी।
हम्म।
तो महाविष्णु ने कूर्म अवतार, मतलब टॉर्टाइस का अवतार लेके नीचे गए और उसको उठाया, तो दूसरा अवतार।
हम्म।
उसके बाद जब विष निकलने लगा तो विष इतना वो था कि पूरे दुनिया को ख़त्म कर देता। तो शिव जी ने वो पूरे विष को अपना धारण के लिए, इसीलिए उसको नीलकंठ बोलते हैं, क्योंकि विष यहाँ पे विष है।
धारण किया। नीलकंठ।
तो स्वामी विवेकानंद कहते हैं कि शिव वो है जो दुनिया के दुखों को और प्राण जो पाप हैं,
विष पाई ये शब्द इस्तेमाल करते
वो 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 शिव है, तो ऐसा बोलते हैं। तो ऐसे तो फिर वो समुद्र मंथन में कई चीज़ें निकली, वो सब कुछ इन देवों को दिए, कुछ इनको दिया, तो ये सब कहानियाँ हैं।
हैं। मैं अब प्रोफेसर बिल्कुल आखिरी चैप्टर पे आ रहा हूँ जिसका हम लोग लगातार ज़िक्र भी कर रहे हैं भक्ति ट्रेडिशन।
आ जाइए, चलिए।
सांसों की माला पे सिमरू में।
देखिए, अभी तक जब जो भक्ति में आते हैं तो भक्ति ट्रेडिशन में क्या होता है कि अभी तक सारे ग्रंथ जो थे वो संस्कृत में थे।
हम्म।
तो भक्ति ट्रेडिशन में वो संस्कृत में नहीं है,
जन भाषा में है, जैसे तुलसीदास जी कहते हैं।
जन भाषा में। सबसे फ़ेमस नॉर्थ इंडिया तो तुलसीदास का ही है, तुलसी रामायण।
जी।
तो एक तो है वो भक्ति, मतलब वो किसी साकार ईश्वर की पूजा करना, जैसे राम की पूजा।
और निर्गुण में निराकार की, जैसे कबीर,
जा कबीर एक स्पेशल हैं जो निराकार के उपासक हैं, मगर ज़्यादातर भक्ति ट्रेडिशन में वो सगुण हाँ जैसे मीरा है, कबीर है, महाराष्ट्र में ज्ञानेश्वर, ऐसे पूरे देश भर में इतने सारे अलग अलग भाषाओं में जो संत महात्मा निकले, तो वो सब असली संत थे।
सगुण की प्रधानता है।
उन्होंने तपस्या की, उनको दिव्य ज्ञान प्राप्त हुआ, ये माना जाता है। और उसको उन्होंने संस्कृत के बजाय अपने अपने लोक भाषा, जन भाषा में उसको प्रकट किया, दोहे में, संगीत में, और वो आजकल भी लोग गाते हैं, आजकल भी वो लोग गाते हैं।
हाँ।
क्योंकि मैं थोड़ा देश में भी घुमा हूँ, चाहे आप हिंदी में देखिए, तमिल में देखिए, तेलुगु में देखिए, बंगाली में देखिए, मराठी में देखिए, भीमसेन जोशी भारत रत्न, वो उसके अभंग गाते थे, तुकाराम के अभंग, और कुछ कन्नड़ा के
जी। और किसी रोज सुबह सुबह आप लगा लीजिए।
हाँ।
हाँ।
तो ये भक्ति ट्रेडिशन का फ़ायदा ये है कि इसके तीन चार पहलू हैं जो हमको ज़रा गौर से देखना चाहिए। वो किसी जात का नहीं है, क्योंकि भक्ति ट्रेडिशन में जैसे कबीर अभी भी नहीं जानते हम कौन से जात का है, ये तो कह सकते हैं कि ब्राह्मण नहीं था, ये तो हम पक्का कह सकते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो अलग अलग जात के लोग आए, महिलाएं भी आए, बहुत से, मीराबाई जो सांसों की माला की आप बात कर रहे थे, उनसे महान भक्त कहते हैं ही नहीं जो भगवान श्री कृष्ण के भक्त थी।
भक्ति की पराकाष्ठा।
तो महिलाएं भी थी, पुरुष भी थे, अलग अलग जाति के लोग थे, और वो जन भाषा में लोगों तक अपनी बातों को पहुंचाए। और जिनको संस्कृत नहीं आती है, मुझे भी उतनी तरह के अच्छी तरह से नहीं आती, ज़्यादातर लोगों को संस्कृत नहीं आती है, मगर जो वेद उपनिषदों और गीताओं में जो तत्व हैं वो सरल भाषा में उन्होंने लोगों के सामने रख दिया। तो जैसे मतलब कबीर का, मैं क्योंकि आप निर्गुण की बात कर रहे थे, माला फेरत जुग भया फिरा ना मन का फेर, कर का मन का डार दे मन का मन का फेर, ये तो बहुत फेमस है। तो दिन भर माला फेरा मगर मन का जो फेरा वो गया नहीं।
जैसे वो पूर्व मीमांसा वाले थे, देख कर्मकांड देख कर्मकांड, लेकिन मन का मन का नहीं घुमा रहे थे।
हम्म, नहीं घुमा रहे थे। तो मनका का तो थोड़ा खेल आप जानते हैं, आप तो हिंदी से। तो एक तो हम्म, एक
वर्ड प्ले।
क्या बोलते हैं, मोती?
मन का और मन का यानी कि जी।
मोती हाँ। तो कहते हैं कि जो कर का मन है वो उसको छोड़ दे।
हाँ। वो किसी भी मतलब वो मोती हो सकता है, स्फटिक हो सकता है, पर वो जो
हाँ कर का जो है, जो हाथ में जो माला है उसको छोड़ दे, उसको छोड़ दो।
कर का मन का, हाँ जी।
जो मन में जो मोती है उसके ऊपर ध्यान दो तो आपको मुक्ति मिलेगा, इत्यादि।
हम्म।
पाहन पूजे हरि मिले तो मैं पूजूं पहाड़, ये तो बहुत ही फ़ेमस है।
तो मैं पूजूं पा। ताते भरी चाकी है, पीस खाए संसार।
हम्म, तो ये सब साहिब मेरा एक है, दूजा कहाँ ना जाए, मतलब कहते हैं एक ही
ये बहुत अच्छा है वननेस वाला, पढ़ दीजिए पूरा।
हाँ, साहिब मेरा एक है, दूजा कहाँ ना जाए, दूजा साहिब जो कहूँ साहिब खड़ा रहा रसाए। मतलब एक ही ईश्वर है, एक ही मेरा साहिब है, अगर दूसरा भी है तो वही
वो साहेब ही कहलवा रहे हैं कि दूसरा है, तू का तू।
साहिब ही कहलवा तो ये आबिदा परवीन ने बहुत ज़बरदस्त ये एक इसका जो गुलजार के साथ गाना गाया है, आप सुनिएगा, बहुत अच्छा है।
जी।
ये सब कबीर के दोहों के ऊपर है, मगर ये निराकार, तो मीरा का तो बहुत ही फेमस है कि सांसों की माला पे सिमरू मैं पिया का नाम। इसको भी सुन के मेरे को बहुत ही आँखों में,
नुसरत साहब की आवाज़ में तो बड़ा मशहूर है।
मतलब ये भक्ति है,
सांसों की माला, कोई मन का नहीं चाहिए। जितनी बार सांस लौट रही है
मतलब हर एक हर एक सांस से <laughs> मैं तुझे याद कर रही हूँ, ये यही तू है। और ये थोड़ा सा ऐसा वो बोलती है ना कि अब किस्मत के हाथ है ये बंधन की लाज, मैंने तो मन लिख दिया सांवरिया के नाम। तो वो एक रानी थी और सड़कों पे नाचती थी उस जमाने में, मतलब ऐसा करना तो नहीं, मतलब इज्जत और हैसियत है उससे तो नीचे है, मगर वो कहती है कि मैंने ये जो बंधन की लाज है भगवान श्री कृष्ण, मैंने लिख दिया किस्मत के हाथ, तो ये बंधन की लाज तेरे हाथ में है, जो होगा सो होगा।
हम्म, जो उस समय की हाँ
मतलब तो ये भी ये भक्ति की बात है कि हम मतलब शेम, क्या बोले, शेम, शर्म लिहाज सब कुछ छोड़ के मैं तेरे चरणों में जा रहा हूँ या जा रही हूँ।
शर्म लिहाज ईगो इन सबसे परे चले गए।
ये बहुत पावरफुल चीज़ है ये।
क्योंकि उपनिषद भी कॉन्शियसनेस की चरम वही बताते हैं कि व्हेन यू जो मोक्ष है कि आप सबसे मुक्त होते जा रहे हो, राग द्वेष उसी का ये एक और प्रकटीकरण है।
ऐसे हम्म तो ये मुक्त होके बोल रही है, मुक्त होके बोल रही है इत्यादि।
जी।
और बंगाल में जैसे आप गॉस्पेल ऑफ रामकृष्ण पढ़ेंगे तो उसमें जो बंगाली जो महात्मा थे, राम प्रसाद, कमलाकांत इत्यादि, उनके बहुत सारे गानों की चर्चाएं। तो वो ज़्यादा दुर्गा माँ और काली के बारे में लिखा है।
हम्म।
तो वो राम प्रसाद काली माँ को डांटता है, कहता है कि मैं तेरा क्या आठ महीने का बच्चा हूँ मतलब प्री मैच्योर चाइल्ड हूँ क्या?
हम्म।
तेरे जो लाल आँख हैं मुझे डरा नहीं सकती। मेरा जो संपत्ति है वो तेरे चरण ही तो मेरे संपत्ति हैं। और अगर तू मुझे मतलब ज्ञान, आनंद वगैरह नहीं देगी तो मैं कोर्ट में जाके <laughs> आपके ऊपर केस डालूँगा, ऐसे लिखा है।
हम्म।
तो ये जो है कि ईश्वर और भक्त के बीच में एक अच्छा सा एक वो प्यारा सा ह्यूमन टच दे देते हैं तो वो हमारे प्रकट आ जाता है। कहीं वो परब्रह्म कहाँ है मुझे क्या मालूम? तो कहता है तू तो मेरी माँ है, अगर तू मेरी बात नहीं सुनेगी तो मैं तेरे ऊपर केस डालूँगा। तो ऐसे ये ये भक्ति मार्ग, जैसे मीरा भी बोलती हैं कि मैंने इस बंधन के, तो ऐसे भक्ति मार्ग में हर एक भाषाओं में
हाँ कबीर लिखते हैं ना कि राम मेरे पीयू, मैं राम की बहुरिया, मैं राम की बहू हूँ, वधू हूँ।
क्या बात है।
और फिर कभी लिखते हैं कबीर कूता राम का, कि कबीर राम का कुत्ता है। कभी बहू बन जाते हैं, कभी कुत्ता बन जाते हैं, कभी कुछ बन जाते हैं।
एक्चुअली कबीर ने भी राम के ऊपर दोहे लिखे हैं।
हाँ, पर उनके वो निराकार राम थे, ब्रह्म स्वरूप।
हम्म हम्म हाँ उनके निराकार तो एक
एक जरा आपने आखिरी चैप्टर जो है पॉपुलर हिंदुइज्म, उसमें कुछ बड़ी ज़रूरी चीज़ें छुई हैं।
हम्म
आज हमारे देश में आ, जो एक आंतरिक दुर्बलता की बड़ी वजह है जाति की व्यवस्था, जिसमें परंपरागत ढांचा रहा, शोषण रहा। पर आप देखिए कि हम जिस हिंदुइज्म की बात करते हैं, उपनिषदों में, षड दर्शन में, ब्रह्म सूत्र में कहीं जाति का जिक्र नहीं है।
नहीं है। थोड़ा सा एक पुरुष सुक्तम में है ऋग्वेदा में, जिसमें वो बोलते हैं कि ब्राह्मण क्षत्रिय वगैरह का है थोड़ा सा जिक्र, और भगवत गीता में भी एक जगह है।
हम्म।
मगर एक बात बिल्कुल स्पष्ट बारंबार दोहराते हैं कि ये जो दिव्य ज्ञान है, ये जो मोक्ष है, इसके लिए सभी लोग अधि, सबका अधिकार है। एक ये कि इनके लिए है, इनके लिए वो नहीं है। सभी अमृतस्य पुत्राः शृण्वन्ते विश्व अमृतस्य पुत्राः। तो वो गुरु बोलते हैं कि सुनो दुनिया वालों, <coughs> तुम सब अमृत के पुत्र हो। तो इसमें ब्राह्मण क्षत्रिय, मैं तो ये कहता हूँ कि ब्राह्मण क्षत्रिय शूद्र इत्यादि की बात क्या, दलितों की बात क्या कर रहे हैं, मुसलमान, ईसाई, यहूदी, जैन, बौद्ध सभी उसमें आते हैं, सभी में वो दिव्य ज्योति है, सभी अमृत के संतान है।
सब अमृत की संतानें हैं।
ये is a hair raising thing. Vivekananda को ये बहुत अच्छा लगता था, शृण्वन्तु विश्वे अमृतस्य पुत्रा, मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। सब, हम सब, सब में वो, हम सब अमृत के पुत्र, चिल्ड्रन ऑफ इमॉर्टैलिटी।
यस।
तो that is a grand idea of Hinduism. तो अगर हम उस तत्व में जाएंगे, जैसे मैं एक दो मिनट में कहता हूँ कि एक बार हमारे कुछ मित्र हैं एक्टिविस्ट टाइप, जो राजस्थान में गरीबों के साथ काम करते हैं।
हम्म। जी।
तो किसी वजह से उन्होंने कहा कि भाई आप हिंदू धर्म के बारे में बात करिए। तो मैं बात कर रहा था, उस टाइम में जूम वूम चल रहा था क्योंकि ये सब ऑनलाइन हो रहा था, क्योंकि लॉकडाउन था, तो सब लोग चैट में अपना क्वेश्चन दे रहे थे। <laughs> तो उसमें अरुणा ने बोला कि हमारे साथ रामलाल जी हैं, ये कंप्यूटर वम्प्यूटर नहीं जानते हैं, वो सीधा आपसे सवाल मैंने पूछे। तो रामलाल जी ने,
अरुणा रॉय जी,
तो रामलाल जी वहाँ पे कार्यकर्ता है या मजदूर हैं जो भी है, वो घुमा घुमा के पूछ रहे थे, मगर उनका जो तत्व, वो मतलब जो एसेंशियल क्वेश्चन क्या है कि हम लोग दलित हैं, हमको मंदिर में नहीं घुसने देते, आपका हिंदू धर्म क्या कहता है? तो मैंने तब का तब कुछ कुछ जवाब दिया, मगर मेरे को एक दूसरा लेक्चर दो दिन के बाद मैं दो दिन सोचता रहा कि यार सवाल तो सही है, इसका जवाब देना पड़ेगा। तो जब दूसरी बार शुरू हुआ तो मैंने शुरू में कहा कि रामलाल जी आप हैं क्या? कहता हाँ जी हैं। आपने ये सवाल पूछा था? हाँ हमने पूछा था। तो मैं पिछली बार आपको ठीक से जवाब नहीं दे पाया, आप ये पूछ रहे हैं कि हिंदू धर्म क्या कहता है? तो मैंने यही बोला कि आप भगवत गीता का नाम सुने हैं? कहता हाँ जी सुने तो हैं मगर पढ़े नहीं हैं। मैंने कोई बात नहीं। तो भगवत गीता को बहुत हम उच्च स्थान देते हैं। तो भगवत गीता में कहते हैं कि जो दिव्य आत्मा है वो सब में है और वो एक ही है। ये नहीं कि ब्राह्मणों में अलग आत्मा है और दलितों में अलग आत्मा है, पुरुषों में, सब में एक ही आत्मा है। तो आप सबके एक ही समान हैं। आप भी दिव्य हैं, मैं भी दिव्य हूँ, सब लोग दिव्य हैं, ना ब्राह्मण है ना क्षत्रिय नहीं है, because this is the eternal truth. अब उसको अच्छा लगा नहीं लगा मुझे नहीं मालूम, बट ये बात मुझे लगता है कि हमको बारंबार दोहरानी चाहिए। The divine spark, the atma, is identical in every human being.
और एक बार वो भाव आपके अंदर आ जाएगा तो ये जो तमाम
आदमी नहीं, पुरुष नहीं, सब में एक है, जात नहीं, धर्म भी नहीं। क्या मुसलमानों में वो आत्मा नहीं है क्या? आप इसको किसी, आप उपनिषद में बता दीजिए कि लिखा है कि मुसलमानों में आत्मा नहीं है, कभी नहीं कह सकते।
हम्म। हम्म।
शृण्वंत विश्व है से बता, पूरे विश्व को बोधित करते हुए कह रहा है कि भाई सब में वही दिव्य आत्मा है।
हम्म।
This is a grand idea of Hinduism, इसको हमें स्वीकार करना चाहिए।
उदात्त भाव, सर्वसमावेशी,
बहुत ही जबरदस्त है, ग्रैंड ग्रैंड आइडिया।
बशर्ते हम उसे समझें, उसकी तरफ उत्सुकता के, विनम्रता के भाव से जाएं, और जब हम उसे अर्जित करें तो लगातार अहंकार मुक्त होते रहें।
प्रोफेसर शास्त्री, बहुत आनंददायक रहा आपसे इस किताब के बहाने चर्चा करना।
धन्यवाद। धन्यवाद सर।
kitabwala का ये एपिसोड आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। क्या पढ़ रहे हैं ये भी बताते रहिए ताकि संवाद का सिलसिला चलता रहे। शुक्रिया।